हेलो एवरीवन, कैसे आप लोग? I hope आप अच्छे होंगे। Welcome to the amazing platform Physics Wallah. मेरा नाम उमर, देखना शुरू कर चुके हैं एक प्यारी खूबसूरत सी हमारी सीरीज परसेंटाइल बूस्टर सीरीज। जहां कहीं पर आप खड़े होंगे परसेंटाइल में, वहां से आप आगे बढ़ सकते हैं अगर आप इसको फॉलो करेंगे। रीजन इज कि हम प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस करा रहे हैं यहां पर, और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन जो पिछले तीन सालों में बहुत सारे पार्ट्स में आए हुए थे उन सबको हम कवर करने वाले, जो डिफरेंट डेट्स पे आए थे उन सबको हम आज कवर करने वाले हैं। चलिए देखते हैं अपने चैप्टर p block के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को। पहला क्वेश्चन आपके सामने प्रस्तुत रहा, पढ़िएगा। लिखा गया है assertion, beryllium has less negative value of reduction potential compare to the other alkaline earth metal. कहानी ठीक कह रहा है ये, निश्चित रूप से हमने देखा था। रुक जाइए भैया, कलर आना जरूरी है ना, तभी तो लिखेंगे जी। हाँ, क्या लिखा भैया, हमने देखा था कि लेस नेगेटिव वैल्यू आती है बेरिलियम के लिए। रीजन याद आ रहा है क्या बताते थे? रीजन याद आ रहा है क्या बेरिलियम के केस में हम क्या बताते थे कि लेस नेगेटिव क्यों आ रहा है? हम कहते थे कि बेरिलियम के टाइम पे कहीं ना कहीं हीट ऑफ एटमाइजेशन जो है वो ज्यादा होगा विद रिस्पेक्ट टू हाइड्रेशन के, तभी ऐसा पॉसिबल है। वहीं लिथियम की बात याद करो, लिथियम में सबसे ज्यादा नेगेटिव आता है। लिथियम तो मोस्ट नेगेटिव रिडक्शन पोटेंशियल रखता है, स्टैंडर्ड रिडक्शन पोटेंशियल रखता है, मोस्ट नेगेटिव। उस समय हम क्या कहते थे कि लिथियम प्लस जो है बहुत अच्छा हाइड्रेशन करता है, इस वजह से उसका मोस्ट नेगेटिव आ रहा होता है। कहानी ठीक है, तो थोड़ा सा आपको लिथियम वाली चीज भी रिवाइज हो गई, क्योंकि पेपर में बेरिलियम आए कोई जरूरी नहीं, लिथियम पे भी सवाल बन सकता है। चलिए, तो इस तरीके से ये असर्शन सही हो जाएगा। ठीक है जी, आइए रीजन पढ़ लेते हैं। Beryllium has large hydration energy, beryllium ion रहता है, है ना, जो बेरिलियम टू प्लस है उसका हाइड्रेशन एनर्जी निश्चित रूप से ज्यादा होगा। रीजन क्या है इसका? साइज का छोटा होना, तो निश्चित रूप से हाइड्रेशन एनर्जी तो ज्यादा होगी ही। आगे बात करते हैं, due to small size of beryllium, but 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 इस relatively large value of relatively large value of atomization enthalpy. लेकिन बेरिलियम के केस में, लेकिन बेरिलियम के केस में क्योंकि साइज छोटा है तो बहुत सारे छोटे-छोटे एटम्स बहुत अच्छे तरीके से पैक्ड होंगे, तो इसको तोड़ करके एटम्स के फॉर्म में अलग करने में आपको बहुत एनर्जीज खर्च करनी पड़ेंगी। इसी वजह से बोला जा रहा है कि भैया इनका हीट ऑफ एटमाइजेशन क्या होगा, ज्यादा होगा, बल्कि बहुत ज्यादा होगा। मामला क्लियर है? तो अब देखिए, अब कहा कैसे जाता है, बोला कैसे जाता है केमिस्ट्री में। जैसे लिथियम वाले में हम क्या बोलते हैं, लिथियम वाले केस में हम ये बोलते हैं कि देखो यार लिथियम का मोस्ट नेगेटिव आता है क्योंकि लिथियम प्लस साइज में छोटा है और उसका हाइड्रेशन एनर्जी बहुत ज्यादा है विद रिस्पेक्ट टू उसके एटमाइजेशन के, क्योंकि उसमें बहुत ज्यादा नेगेटिव आता है। अब यहां पता है कि यार बहुत बहुत ज्यादा नेगेटिव नहीं आ रहा, थोड़ा नेगेटिव आ रहा है, तो इसका मतलब क्या बोला जाएगा? अब बोला जाएगा कि जो प्रोसेस होता है, कौन सा प्रोसेस पता है कि नहीं पता है, बता दूं क्या? अरे भाई जैसे ले लो, जैसे बेरिलियम है, तो पहले हम क्या करते हैं, तीन स्टेप्स होते थे, कुछ याद करें आपको समझ में आएगा। बेरिलियम है सॉलिड के फॉर्म में, सॉलिड से गैस में ले जाने के लिए ये जो प्रोसेस है इसमें हीट ऑफ एटमाइजेशन लगता है, इसमें हीट ऑफ एटमाइजेशन आपको इसके ऊपर अप्लाई करना पड़ता है। क्लियर है। अब जब बेरिलियम गैस के फॉर्म में चला गया तो इसके ऊपर दो आयनाइजेशन एनर्जीज अप्लाई करनी पड़ेंगी, first ionization energy of beryllium and साथ साथ उसके second ionization energy of beryllium, तब जाकर के बेरिलियम टू प्लस जो है गैस के फॉर्म में मिलेगा। अब जो टू प्लस गैस के फॉर्म में मिला इसको आप डाल रहे हैं पानी में, जाने के बाद हमारा बेरिलियम टू प्लस कैसा हो जाता है, एक्वस। ठीक है। अब ये जो प्रोसेस है, तीन, ये जो प्रोसेस है जहां पर आप बेरिलियम सॉलिड से बेरिलियम टू प्लस बना रहे हो, इसी प्रोसेस पर डिपेंड करता है कि आपका स्टैंडर्ड रिडक्शन पोटेंशियल कितना नेगेटिव है, पॉजिटिव है या कम नेगेटिव है, कम पॉजिटिव है। ठीक है, अगर ये प्रोसेस बहुत इजीली हो जा रहा है, बहुत आराम से हो जा रहा है, तो स्टैंडर्ड रिडक्शन पोटेंशियल बहुत ज्यादा नेगेटिव होता है, जैसा लिथियम के केस में देखने को मिलता है, क्योंकि लिथियम के केस में जब ये वाला प्रोसेस होता है तो उसमें बहुत ज्यादा एनर्जी निकलती है। अरे ऐसे समझो यार कि एक धंधा, एक बिजनेस है, एक स्टार्टअप है, जहां पे हीट ऑफ एटमाइजेशन और ये दोनों आयनाइजेशन एनर्जीज क्या करनी पड़ रही है, इन्वेस्ट करनी पड़ रही है, लगाना पड़ रहा है बाहर से पैसा। ये दोनों लगने वाली एनर्जीज हैं, ये एंडोथर्मिक है, लेकिन निकलने वाली एनर्जी यहां से कौन सी है भैया, हाइड्रेशन एनर्जी। यहां से कौन सी एनर्जी निकलती है मेरे भाई, हाइड्रेशन एनर्जी निकलती है। तो यहां पे यही है कि अगर हाइड्रेशन एनर्जी मतलब प्रॉफिट, निकलने वाली एनर्जी ज्यादा हुई तो निश्चित रूप से यह प्रोसेस आराम से होगा और इसके लिए स्टैंडर्ड रिडक्शन पोटेंशियल बहुत ही नेगेटिव होगा, क्योंकि स्टैंडर्ड रिडक्शन पोटेंशियल के बहुत ज्यादा नेगेटिव होने का मतलब होता है कि वो खुद को ऑक्सीडाइज करना चाहता है, वो खुद को ऑक्सीडाइज करना चाहता है। कृपया ध्यान से सुने कि अगर स्टैंडर्ड रिडक्शन पोटेंशियल ज्यादा है तो वो खुद को क्या करेगा भैया, क्या करेगा भैया, ऑक्सीडाइज करे। जैसे बेरिलियम, जैसे लिथियम। लिथियम भैया खुद को तुरंत भैया लिथियम प्लस बना करके इलेक्ट्रॉन देने की कोशिश में लग जाता है। लिथियम का स्टैंडर्ड रिडक्शन पोटेंशियल नेगेटिव में ज्यादा है भैया, मोर नेगेटिव। यहां पे जो लिख रहा हूं ना ये मोर नेगेटिव है, मोर नेगेटिव वैल्यू की बात हो रही है। अगर बहुत ज्यादा नेगेटिव है इसका मतलब होता है लिथियम खुद को ऑक्सीडाइज करेगा, तो ये प्रोसेस जब फेवर करेगा तो ये भैया जी क्या होगा, ज्यादा नेगेटिव वैल्यू आएगी। सवाल ये था कि हमारे बेरिलियम के केस में भैया ये ज्यादा negative standard reduction potential show नहीं करते, इसका क्या रीजन है? अब भैया इसका मतलब हुआ कि ये धंधा सही से चल नहीं रहा है, ये प्रोसेस चल नहीं रहा है, ये स्टार्टअप चल नहीं रहा है। अगर चल नहीं रहा है तो आप क्या बोलेंगे? आप बोलेंगे कि भैया यहां पे निश्चित रूप से लगने वाली एनर्जी थोड़ी ज्यादा है और निकलने वाली एनर्जी कम है। अरे कोई धंधा कम नहीं चलता जब इन्वेस्टमेंट ज्यादा हो और प्रॉफिट कम से कम हो रहा हो, प्रॉफिट ज्यादा ना हो रहा हो। बस इसी लाइन को नीचे रीजन में चिपकाया गया है, कृपया एक बार पढ़ें, समझ में आएगा। ठीक है, यहां पर मैंने पूरा समझाने की कोशिश कर दी है, शायद आपको समझ आ जाए। ठीक है, ओके, पढ़ लेते हैं। Beryllium has Large hydration energy due to small size of beryllium, बात सही है, बट रिलेटिवली लार्ज, उससे भी ज्यादा वैल्यू किसकी होती है, हीट ऑफ एटमाइजेशन एंथैल्पी की। मतलब जो इन्वेस्टमेंट है, जो इन्वेस्टमेंट है हीट ऑफ एटमाइजेशन है, वो थोड़ा ज्यादा है, रिलेटिवली ये लार्ज है, तभी ये प्रोसेस उतनी आसानी से नहीं हो रहा है जितना कि इन्हीं की फैमिली के बाकी लोगों के साथ हो रहा है, मैग्नीशियम वगैरह के साथ हो रहा है। इसका मतलब ये दोनों ही सही हैं, तो एसर्शन भी सही, रीजन भी सही, ठीक है, और इसका एक्सप्लेनेशन भी है। ये क्या है, रीजन जो है असर्शन का एक्सप्लेनेशन भी है, रीजन जो है एक्सप्लेनेशन दे रहा है अपने असर्शन का कि लेस नेगेटिव क्यों है। अच्छा सवाल था, ऐसे क्वेश्चन बनेंगे। लिथियम वाली बात को ख्याल रखना, लिथियम के केस में जहां पे यहाँ पे लिखा है ना लेस नेगेटिव, यहाँ पे बस लिख के आएगा कि lithium has more negative value of reduction potential. उसका रीजन क्या बताएंगे? अरे बोलना भाई, ज्यादा रिडक्शन पोटेंशियल नेगेटिव होने का मतलब है कि निश्चित रूप से धंधा चल रहा है, धंधा चल रहा है तो मतलब इन्वेस्टमेंट जो लगी है वो कम है और प्रॉफिट भैया ज्यादा है, मतलब हाइड्रेशन एनर्जी ज्यादा निकलती है इनकेस ऑफ लिथियम प्लस। वहां जवाब इस तरीके से देना होता है। आइए आनंद में रहिए, आगे देखते हैं। अगला है carbon form two important oxide, सही बात कर रहे हैं, और आपको पता है कि सीओ न्यूट्रल होता है, CO2 acidic होता है। चलिए ये सत्य बात है। अगली चीज क्या है, रीजन पढ़िएगा क्या लिखा है, CO2 can combine with water, CO2 can combine with water, ये मैं इस कलर से बता देता हूं, सही है, ठीक है, कंबाइन विद वाटर, देख लेते हैं क्या CO2 को वाटर के साथ कंबाइन करने पर आपको कार्बोनिक एसिड मिलेगा, कोई रोक ही नहीं सकता भाई, कार्बोनिक एसिड तो मिलेगा ही मिलेगा। तो इस तरीके से ये कार्बोनिक एसिड मिल जाता, मामला सही कह रहे हैं, है ना। आइए अगला देखते हैं, while CO is sparingly soluble in water, जबकि CO जो है हाँ निश्चित रूप से कम सॉल्युबल होता है, ये पूरी तरह यहाँ पे जाके सॉल्युबल हो जाते हैं, ठीक है। अब इसका मतलब दोनों ही सही है भैया, असर्शन एंड रीजन दोनों सही है। और एक बात देखें, इसमें एक चीज लिखी CO2 is acidic in nature, acidic in nature, और इसी वजह से यहां पर देखिए एसिड भी बन रहा है, तो एक तरीके से एक्सप्लेनेशन तो बोला जाएगा, है ना। ये जो एक स्टेटमेंट इन्होंने कोट किया है कि CO2 is acidic in nature, तो ये बात भी सही है, क्योंकि वहां पर देखिए रीजन में बताया गया कि हाँ क्यों, क्यों बोला जा रहा है उनको एसिडिक, क्योंकि वो मेरे भैया एसिड बना रहे हैं पानी में जाने के बाद। तो इसका मतलब ये है कि असर्शन भी सही है, रीजन भी सही है, और reason is the correct, correct explanation of assertion. मामला क्लियर? बोल भाई, मामला क्लियर? यस सर। ढूंढ ले, ढूंढ लेना भैया, ये सब तो आपका काम है ना, इतना तो समझ जाओगे, कर लोगे यार। आइए अगला देखते हैं, the decrease in first ionization enthalpy from boron to aluminium. अच्छा, बोरोन बोरॉन से एल्युमिनियम की तरफ जाने में आयोनाइजेशन एनर्जी क्या होती है, कम होती है। इस बात में कोई शक तो है नहीं, है ना, ऊपर से नीचे जाते हैं यहाँ कम होती है। बट आगे क्या लिखा है, to aluminium is much larger than from aluminium to gallium. Aluminium to gallium नहीं भाई, यहाँ घटता नहीं है, यहाँ उल्टा रहता है। एल्युमिनियम और गैलियम में गैलियम की आयोनाइजेशन एनर्जी ज्यादा होती है, यहाँ उल्टा रहता है। याद करिए क्या रहता है, अरे poor shielding of d orbital का कॉन्सेप्ट बताते हैं ना जी। हाँ, तो यहाँ पर तो इन्होंने गलत लिख दिया, क्योंकि इनके हिसाब से तो दोनों जगह डिक्रीज होना चाहिए, और वो इसमें ये बताने की कोशिश कर रहे हैं कि यहाँ पर ज़्यादा घट रहा है, यहाँ कम घट रहा है। नहीं भाई, यहाँ पर एक्चुअली बढ़ जाता है, गैलियम का थोड़ा सा ज़्यादा होता है विद रिस्पेक्ट टू एल्यूमिनियम के। इसका मतलब ये स्टेटमेंट ही फालतू निकली है ना। तो चलिए अपना स्टेटमेंट वन हमने बताया गलत है, स्टेटमेंट टू पढ़ते हैं। The d orbital in gallium are completely filled. बात तो सही है यहां पर, क्योंकि गैलियम के केस में आप देखोगे तो आपको मिलेगा थ्री डी टेन। अरे थ्री डी सीरीज के खत्म होने के बाद गैलियम आता है ना जी, हाँ, तो इसका मतलब है थ्री डी तो भरा ही होगा, तो ये बात तो सही है, है ना। लेकिन पहली जब चीज़ ही गलत होगी, दूसरी सही है सिर्फ, तो आप ढूंढ लेंगे अब, है ना। यहाँ पर कोई एक्सप्लेनेशन वगैरह की चक्कर तो होता नहीं है। आइए देखते हैं, lithium aluminium hydride can be prepared from the reaction of, देख करके बुद्धि लगा लो यार, क्या कह रहा है ये लिथियम। तो भैया जी लिथियम जीवन भर एल आई प्लस के फॉर्म में जीवन जीना चाहता है। Aluminium hydride A L H four, अरे इसको आप ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में बहुत पढ़ते हैं, L I A L H four that is lithium aluminium hydride. अच्छा, इसको मेरे को बनवाना है, तो बनाने का इसमें से मेथड बताना है कि कहां से बनेगा। तो निश्चित रूप से कहीं ना कहीं से ऐसा जुगाड़ होने वाला है कि ये हाइड्राइड डोनर कोई होगा, क्योंकि बाकी क्लोरीन भी चाहिए, क्लोरीन भी चाहिए रहा। ये देखो ना भाई, ये देखो ना भाई, बताता हूं, बताता हूं, बताता हूं भाई साहब। आइए देखते हैं, L I H plus A L two C L six, ठीक है, इसको आप क्या लिख सकते हो, two time A L C L three, यही तो है, two time A L C L three. L I H को पहचानते हैं क्या? अरे भैया ये है हमारा कैसा आयनिक, है ना, एच पर नेगेटिव, एल आई पर प्लस, क्लियर। अब A L C L three की अगर मैं बात करूं तो A L C L three को आप इस तरीके से बना लीजिए, C L C L C L, ये अटैक करेगा और ये निकल के बाहर आता जाएगा। क्लियर मामला? तो ये बार बार अटैक करते जाएंगे तो इस तरीके से क्या बनेगा, पहले तो ए एल एच थ्री बनेगा। हर बार यहां पे क्या होगा, एक एल्युमिनियम से तीनों क्लोरीन हटेंगे, उनकी जगह पर कौन पहुंच जाएगा भैया, हाइड्राइड, एच नेगेटिव पहुंच जाएगा। तो पहले तो क्या बनेगा, ए एल एच थ्री। देखो डायरेक्ट भी बोल सकता था मैं, लेकिन मैं चाह रहा हूं समझिए आप। तो क्या हो रहा है, ये हमने तीन मोल लिया, समझना, पहले तीन मोल लिया, मैं एक के लिए कह रहा हूं, ठीक है। तो तीन मोल से तीन हाइड्राइड अटैक करवाएंगे, ए एल एच थ्री बन जाएगा, ठीक है। फिर क्या होगा, फिर दूसरा वाला जो पार्ट है उस पर भी तीन मोल लगेंगे, तो छह मोल तो यहीं खर्च हो जाएंगे। पहले तो ये समझें कि हमने क्या किया, दोनों एल्युमिनियम से उनके हाइड्राइड्स बनवा लिए, दोनों एल्युमिनियम के पार्ट से उसके हाइड्राइड्स बनवा लिए। अब समझें कि ये एल आई एच भैया जो है ना, वो कहेगा, वो कहेगा यार एल्युमिनियम का पेट तो अभी भी भरा नहीं हुआ है, एल्युमिनियम का पेट तो अभी भी भरा नहीं हुआ है, तो ऐसा करिए इनके ऊपर अटैक करवा लीजिए। दोबारा सुन लीजिए, एल्युमिनियम ए एल एस थ्री में क्या है, तीन ही बॉन्ड है, आठ इलेक्ट्रॉन चाहिए होता है ऑक्टेट के लिए कम से कम। तो हाइड्राइड वहां देखा खाली जगह वैकेंट ऑर्बिटल में कूद पड़ा, इलेक्ट्रॉन लेकर के बॉन्ड बना देगा। तो होगा क्या, L A L S three यहां से एच नेगेटिव पकड़ करके भैया A L H four negative बना देगा और ये एल आई प्लस इसको काउंटर करने लग जाएगा। तो L I A L H four यहां भी बनेगा, यहां भी बनेगा। शायद आपको बात समझ में आ गई हो, ठीक है, क्लियर मामला। तो कॉन्सेप्ट ये है कि इस तरीके से बनाना है, कॉन्सेप्ट समझ में आना चाहिए। अच्छा एक बात बताइए, बाकी ये सीएल निकला किसके फॉर्म में होगा? अरे सर जब आपने हाइड्राइड यूज करा था तो लिथियम प्लस तो खाली था ना, तो कितने हुआ भैया, सिक्स लिथियम क्लोराइड, तो एल आई सी एल ये अलग हो जाएगा, ठीक है। अरे भैया ठीक है मामला क्या, तो यही जवाब है, तो आगे बढ़ जाते हैं। आसान था, बहुत ही आसान था बल्कि कहूँ तो। आइए अगला देखते हैं, boric acid is solid where BF3 is gas at room temperature because of, simple बात है, ऐसा सवाल आते हैं समझ जाओ कि शानदार चीज आ रही है। क्या है बोरिक एसिड? अरे बोरिक एसिड मतलब H three B O three, क्या है भैया बी ओ एच थ्राइस, एक ही बात है ना ये। देखिए आपने पढ़ा होगा कि टू डी सीट होती है, नहीं पढ़ा है? अरे इसका स्ट्रक्चर हम पढ़ते हैं ना कि ये एक टू डी सीट में अरेंज होता है, एक टू डी सीट में ऐसे अरेंज होता है, ठीक है। मैंने एक बनाया, इसी के बगल में पड़ोसी भी ऐसा होगा, ऐसा ही पड़ोसी होगा। तो हाइड्रोजन के ऊपर तो देखो डेल प्लस रहेगा, क्यों रहेगा? क्योंकि इससे जुड़ा हुआ ऑक्सीजन। तो ये क्या करेगा, यहां जो जैसे यहां दिख रहा है ना, चलो एक बना ही देता हूं ताकि आपको समझ आ जाए, ठीक है। ये रहा बी, ठीक है, यहाँ पर हम मैं ले लेता हूँ ओ और यहाँ पे मान लीजिए एच, क्लियर है। यहाँ पर बना लेता हूँ ओ और यहाँ पर बना लेता हूँ एच। तो जैसे यहाँ पे देखिए हाइड्रोजन बॉन्डिंग हो जाएगी ऑक्सीजन और हाइड्रोजन के बीच में, है ना, क्योंकि ऑक्सीजन के ऊपर डेल नेगेटिव चार्ज, उनके भाई साहब के ऊपर डेल प्लस चार्ज हो जाएगा, हाइड्रोजन के थ्रू हो रहा है। तो यहाँ पर हाइड्रोजन बॉन्डिंग, इसी तरीके से ये हाइड्रोजन हाइड्रोजन बॉन्डिंग में जाएगा, ये ऑक्सीजन हाइड्रोजन बॉन्डिंग में जाएगा। तो इस तरीके से बहुत सारे हाइड्रोजन बॉन्डिंग यहाँ पर देखने को मिल जाते हैं। तो इस तरीके से पूरा ना एक टू डी सी टाइप की चीज बन जाती है। क्लियर मामला? यस सर। तो ये सॉलिड फेज में भी पाया जाता है। सॉलिड, सॉलिड के पाए जाने के चांस कब होंगे? जब मॉलिक्यूल्स पास पास होंगे। तो ये क्या करेगा, ये इसको पास बुलाएगा। ऐसे बहुत सारे लोग एक दूसरे को आसपास इकट्ठा कर लेंगे अगर मॉलिक्यूल्स, तो वो एक तरीके से सॉलिड बना रहे हैं। I hope आपको समझ में यहाँ तक बात आ गई होगी। बी एफ थ्री के केस में कोई भैया ऐसा खास फोर्स ऑफ अट्रैक्शन एक बी एफ थ्री दूसरे बी एफ थ्री के साथ लगा नहीं रहा है, तो इसलिए भैया ये गैस फेज में रहेगा। ठीक है जी, ढूंढ लीजिए। देखिए strong hydrogen bond in boric acid, clear मामला? यस। आगे देखते हैं, the Lewis acid character of boron trihalide.
Follows the order. बहुत ही आसान है, आपको पता है कि जहां पर बैक बॉन्डिंग कम, जहां पर होगी बैक बॉन्डिंग कम, जहां पर होगी बैक बॉन्डिंग कम, वहां के लिए क्या बोलोगे बोलो, जहां पर बैक बॉन्डिंग कम होगी वहीं पर इलेक्ट्रॉन बाहर से कोई ले पाएगा, इसका मतलब वहां पर लुईस एसिड करेक्टर ज्यादा होगा। जैसे देखिए बी एफ थ्री के केस में बोरोन एंड फ्लोरीन दोनों की साइज करीब करीब सेम है, तो ये इलेक्ट्रॉन आसानी से यहाँ पे डाल सकते हैं, बैक बॉन्डिंग बहुत ही अच्छे तरीके से होगी। लेकिन यही मैं क्लोरीन ले लूं, यही मैं अगर क्लोरीन ले लूं तो क्लोरीन की खोपड़ी पे जो लोन पेयर है वो लोन पेयर यहां पर डोनेट होगा, जो लोन पेयर है वो लोन पेयर यहां पर डोनेट होगा। मामला क्लियर है इस तरीके से। लेकिन ये बहुत अच्छे तरीके से नहीं करेगा बैक बॉन्डिंग, क्यों? क्योंकि क्लोरीन की साइज बड़ी, अरे यार यहाँ टू पी तो यहाँ three P, two P three P में उतनी अच्छी ओवरलैपिंग नहीं होगी जहां पे टू पी टू पी की ओवरलैपिंग होगी, तो यहां पर बैक बॉन्डिंग उतनी अच्छी नहीं है। और जहां पर बैक बॉन्डिंग अच्छी नहीं है तो वहां पर ये बोरॉन भूखा रहेगा, क्योंकि उसको सामने से इलेक्ट्रॉन मिला नहीं। तो अगर उसको ये भूखा हुआ है तो सामने से कोई आएगा कि भैया मेरा इलेक्ट्रॉन ले लो, जैसे कि मान लो एन एच थ्री आ गया, वो इलेक्ट्रॉन बांटने में माहिर है, है ना, लुईस बेस है, वो कहेगा हमारा ये यार लोन पेयर संभाल लेते तो अच्छा रहता, हम तुम्हारे साथ रिश्ते में आ जाते। कहेगा भैया दो यार, हमारे पड़ोसी में खाना नहीं खिला रहे, कम से कम तुम ही दो। तो यहाँ पर भैया खाना खाएगा। और इसी करेक्टर को लुईस एसिड करेक्टर कहते हैं, इस वजह से बी सी एल थ्री के केस में ज़्यादा दिखेगा with respect to B F three. अब साथ में आप B B R three, B I three भी लिख सकते हो। आप समझ गए होंगे कहानी, अरे बोलना भैया, है ना। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे देखिए, ये है मामला क्लियर, क्लियर है भाई। यहाँ पर बोरॉन सबसे भिखारी आदमी, क्यों पता है? क्योंकि बोरॉन और आयोडीन की ज्यादा बनती नहीं है, एक सिग्मा बॉन्ड बना के खुश, आयोडीन दे ही नहीं रहा इलेक्ट्रॉन कि भैया उसका पेट भरा रहे बोरॉन का, तो ये खाली है। अगर इसका पेट खाली है सामने से ये क्या करेगा भैया, कहीं से तो खाएगा यार, मरना थोड़ी है उसको, ठीक है जी। अरे मतलब स्टेबल यार, बात समझ गए। आइए अगला देखते हैं, the correct order of bond enthalpy. बहुत ही आसान सवाल है। अरे बॉन्ड एंथैल्पी किस बात पर डिपेंड करती है? अगर दो एटम छोटे छोटे साइज के हैं तो उनमें ओवरलैपिंग अच्छी होगी, अगर ओवरलैपिंग अच्छी होगी तो बॉन्ड बहुत शानदार बनेगा, ठीक है। तो अगर बॉन्ड बहुत शानदार बनेगा, बॉन्ड स्ट्रेंथ ज़्यादा होगी तो उसको तोड़ने में ज़्यादा एनर्जी लगेगी, या बोलो उसको बनाने में बहुत ज़्यादा एनर्जी निकलेगी, तो हम बोलते हैं कि बॉन्ड एंथैल्पी वहाँ पर ज़्यादा होगी। तो साइज से ही ये मैटर सॉल्व हो जाता है, है ना। तो हम क्या पढ़ते हैं, कहें सीता जी सुनो प्रभु, बस कार्बन फैमिली में ऊपर से नीचे जाएंगे तो उनके बीच में बनने वाले बॉन्ड्स का जो स्ट्रेंथ होगा वो घटता जाएगा। कहें सीता जी, कहें सीता जी कहाँ गए, कहें सीता जी सुनो प्रभु, कहें Sita ji, carbon carbon, silicon silicon, germanium germanium, tin and tin. मामला क्लियर? यस सर। अगला देखते हैं, reaction of BeO with ammonia and hydrogen fluoride. लिख लेते हैं पहले, लिखा है बीईओ, कभी भी रिएक्शन से मत डरा करिए, ठीक है, इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री के। और एक बात और बताता हूँ, अगर आप किसी भी रिएक्शन से परेशान हो, अक्सर क्या होता है छोटी चीज़ें आपको पता होती हैं यार कि आप एन ए ओ एच में एन, एच सी एल डालोगे तो बन जाएगा एन ए सी एल, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है। बिग थिंग इज, अगर आपको जैसे बोरेक्स सीखना है, है ना, बी एस थ्री से रिलेटेड क्वेश्चन सीखने हैं, समझने हैं, और एक मैंने वीडियो बना रखी है, अ, पूरे कंप्लीट इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री रिएक्शंस, तो उसको जाकर के फॉलो कर लीजिए। विश्वास मानिए आपका कॉन्फिडेंस बहुत ऊपर चला जाएगा केवल उस एक वीडियो को फॉलो करके। 1.5 पे देख लेना, दो ढाई घंटे में निपट जाएगा, समझ रहे हो। तो जाकर के एक बार अगर नहीं आता तो जाकर के जरूर देखिएगा। Logical learning of inorganic chemistry में आपको आनंद आने लग जाएगा। वहां पर रिएक्शंस को देख करके ये फील आएगा कि अच्छा यही प्रोडक्ट बनेगा और कुछ नहीं बनेगा, रट्टा नहीं मारना पड़ेगा वहां पे, ठीक है। चलिए, reaction of BeO with ammonia and hydrogen fluoride. अच्छा, इन्होंने लिया अमोनिया एंड हाइड्रोजन फ्लोराइड, तो एच एफ ले लिया। अच्छा, गिव्स ए, कोई कंपाउंड ए दे रहे हैं, uh, which on thermal decomposition, जिसको अगर हीट किया जाए, thermal decomposition gives B E F two, B E F two plus N H four F. ओहो, याद आया क्या? याद आया क्या भैया, ये क्या है? बोलो बोलो बोलो, याद आ रहा है क्या कि किसको हीट करके बनाते थे? इसकी भी खास जरूरत नहीं पड़ेगी, इसी से बैक जा करके आप बता सकते हो। इसको भी हालांकि बता दूंगा मैं। सोचो सोचो, फिर मैं तो हूं ही भाई, मैं तो बताने के लिए हूं यहाँ पे। आप बताइए, कुछ याद आ रहा है? अमोनियम टेट्रा बेरिलेट करके कुछ बोला जाता था, अमोनियम टेट्राफ्लोरो बेरिलेट करके बोला जाता था, जिसको हीट करने पे ये बनता है, ठीक है। आइए देख लेते हैं, पहले मैं वो लिख देता हूँ। अमोनियम, अमोनियम ट्वाइस, दो बार चाहिए, दो पॉजिटिव की जरूरत होती है। अमोनियम टेट्राफ्लोरोबेरिलेट, तो बेरिलियम फ्लोरीन, चार बार फ्लोरीन, फिर आएगा नेगेटिव चार्ज, ठीक है। देखो क्या होता है, जो हमारा बेरिलियम है वो दो बॉन्ड बनाता है। अगर वो चार से जुड़ा ना, मतलब दो से एक्स्ट्रा और जुड़ा, तो इसका मतलब उस पर दो नेगेटिव चार्ज आया होगा, तभी उसके साथ कनेक्शन बनेगा। तो यहाँ पर जो टू नेगेटिव बनेगा उसी को ये दो एन एच फोर प्लस क्या करेंगे भैया, कैंसिल आउट करेंगे। तो यहाँ पर मतलब इस तरीके से न्यूट्रल चीज मिल जाएगी। दैट इज, नाम पढ़िए, अमोनियम टेट्राफ्लोरोबेरिलेट बोला जाता है इसको, और इसको हीट करने से ये मिलता है। निश्चित रूप से यहाँ पर रिएक्शन कैसी हुई होगी समझ लीजिए। जो बीईओ है वो एचएफ के साथ रिएक्शन करेगा, तो बीईओ प्लस एचएफ, क्या रिएक्शन होती होगी, क्या रिएक्शन होती होगी भैया? यहाँ से क्या होगा, ये ऑक्सीजन वाटर के रूप में निकलेगा और यहाँ पर फ्लोरीन आएगा। तो वाटर यहाँ से मैं हटा दे रहा हूँ, है ना, इसको हम मैं टू टाइम ले लेता हूँ, टू टाइम ले लेता हूँ। वाटर मैंने हटा दिया और बेरिलियम क्या होगा, फ्लोरीन के साथ जुड़ करके बी ई एफ टू बना देगा, बी ई एफ टू बना देगा। एक्चुअली जो यहाँ पे दिख रही चीज़ है ना, उसी का पार्ट बनेगा, फिर वो आपस में मिक्स होकर के ये बन जाते हैं, लेकिन वो हीट करने के बाद दोबारा टूट जाते हैं। कुछ इस तरीके की कहानी है, आप समझिए। अब एक बार इनके साथ रिश्ता बनवाया, किसका, एच एफ का, अब एक बार इनके साथ भी बनवा लो।
एक बार इनके साथ भी बनवा लीजिए। क्लियर है मामला? नहीं समझ में आया? कई बार नहीं समझ में आता है, तो एक काम करते हैं, बुद्धि लगाने वाला काम पढ़ा देता हूँ। चलो एक्चुअली वक्त लग जाएगा, मैं सोच रहा था वक्त बचाएं आपका, लेकिन कोई नहीं, समझाना बहुत ज़रूरी है। अब देखिए जो बी ई एफ टू है वहाँ एच एफ कैसे रिएक्शन करेगा, होगा क्या भैया, हम इसको भी टू टाइम एच एफ लेंगे। अगर टू टाइम एच एफ लेंगे तो इसका मतलब हमारे पास क्या प्रेजेंट है, टू एफ नेगेटिव प्रेजेंट है। अब एक्चुअली क्या है, इसको टू एफ नेगेटिव की जरूरत है यार, बेरिलियम को कितने बॉन्ड बनाने हैं, दो उसने बना रखे, दो और बना ले, उसका पेट भर जाएगा, ऑक्टेट कंप्लीट। तो इसका मतलब दो बॉन्ड बनाने के लिए उसको सामने से टू एफ नेगेटिव चाहिए, तो वो दो एफ नेगेटिव लेकर के ये B E F two B E F four two negative बन जाएगा। समझ रहे हो ना बात को? अरे ये टू नेगेटिव ले लेगा और दो एच प्लस काउंटर करने आ जाएंगे, टू एच प्लस इसको काउंटर करने आना चाहेंगे। तो पहले एक्चुअली यहां तक का पार्ट बन जाता है, इसके बाद एन एच थ्री इंटर होता है। एन एच थ्री है भैया कौन, एन एच थ्री है भैया कौन, आप जानते हैं एन एच थ्री है बेस। बेस का काम क्या है, यहां से एच प्लस उठाना। तो ये समझिए कि दो एच प्लस था तो ये भी दो मोल लगेगा, तो दो एच प्लस और ये मिलकर के क्या हो जाएंगे, अब मुझे बताना पड़ेगा क्या भाई, अरे एन एच थ्री और एच प्लस मिलकर के एन एच फोर प्लस बनते हैं, तो एन एच फोर प्लस यही ट्वाइस कर दीजिए और ये देखिए टू नेगेटिव को काउंटर कर लीजिए। आसान था कि नहीं था? तो इसीलिए मैं कह रहा हूँ लॉजिकली लर्न करेंगे तो कहानियां बनती हैं, समझ में आती है, खोपड़ी में टिकी रहती हैं भैया जी। ठीक है, आइए अगली बातचीत करते हैं। आप तो जवाब बता ही दोगे कि ये भी बताना पड़ता है। ठीक है, आइए अगला देखते हैं। Which of the phosphorus oxo acid can create silver mirror from AgNO3 solution. Silver mirror test में हम क्या पढ़ते थे कि जो Ag plus होता है वो Ag में कन्वर्ट हो जाता है, वहां पर रिडक्शन होता है। सिल्वर मिरर टेस्ट याद करिए, बाकी ऑर्गेनिक में भी पढ़ते थे, तो यहाँ पे सिल्वर मिरर बनता है। ठीक है, इसका मतलब मेरे को रिडक्शन करवाना है। तो इसका क्वेश्चन सिर्फ इतना सा है कि AgNO3 में जो Ag plus है वो Ag में कौन कन्वर्ट करा सकता है। तो आप कहेंगे कि कोई रिड्यूसिंग एजेंट तो चाहिए। अरे यार रिडक्शन का प्रोसेस हो रहा है तो कोई रिड्यूसिंग एजेंट चाहिए। अब प्रश्न ये है कि यहां जो लिखे गए लोग हैं उनमें से रिड्यूसिंग एजेंट कौन है। तो रिड्यूसिंग एजेंट पहचानने का तरीका हमें पढ़ाया जाता है कि हमें ये चेक करना है कि वहां पर कहीं फास्फोरस और हाइड्रोजन का बॉन्ड है या नहीं है। अगर फास्फोरस हाइड्रोजन का बॉन्ड है, इसका मतलब वो एसिड रिड्यूसिंग एजेंट की तरह काम करता है, क्योंकि वो हाइड्राइड डोनेट कर सकता है और उसको H plus में कन्वर्ट करा देगा। तो H नेगेटिव H प्लस में जा रहा होता है, तो उस समय क्या हो रहा है, ऑक्सीडेशन, तो इसलिए यहां पर रिडक्शन हो जाता है। कहानी क्लियर है? तो इसके स्ट्रक्चर में हमें ढूंढना है। चलिए जी देख लेते हैं। ये कौन है भैया, H P O three N, ये है मेटाफॉस्फोरिक एसिड। यही है क्या, P double bond O O H O O, इसी को हमने क्या किया, एन टाइम ले रखा है, इसी को हमने एन टाइम ले रखा है। लेकिन यहां पर देखिए कोई भी पी एच बॉन्ड नहीं है, इसका मतलब ये कैंसिल आउट। अगला देखते हैं, H four P two O five, H four P two O five, H four, ये आपको एक चीज सिखाई गई है, अगर पढ़ा होगा तो, तो इनके स्ट्रक्चर्स जो है हम बनाना सीखते हैं कि मैक्सिमम फॉस्फोरस का कितना होता है, प्लस फाइव होता है। फिर हम थ्योरेटिकली यहाँ से कैलकुलेट करते हैं, फिर हम उनके स्ट्रक्चर्स को प्रेडिक्ट करते हैं। क्लियर है? तो चलिए उसके आधार पर अगर आप जानना चाहें तो मैं बना देता हूँ। इसको बनाते हैं। यहाँ पर हम कैसे लिखेंगे, पी डबल बॉन्ड ओ, यहाँ पर लिखा जाएगा P double bond O oxygen P double bond O, यहाँ पर होगा O H, O H, H और एच। इनका स्ट्रक्चर बनाते वक्त थोड़ा सी सावधानी ये बरतनी है, समझिएगा इस लाइन को ध्यान से। यहां पर है क्या, चार हाइड्रोजन है, पांच ऑक्सीजन है, चार हाइड्रोजन है, पांच ऑक्सीजन। तो एक बात तो क्लियर हो चुकी है कि एक ऑक्सीजन कहीं ना कहीं यहां पे आने वाला है, क्योंकि अब हाइड्रोजन के साथ अगर आप कनेक्ट करोगे, हाइड्रोजन के साथ आप कनेक्ट करोगे तो कुछ इस तरीके से हो सकता है कि दो OH बना लो। यार एक बात बताऊं, चलो शुरू से सीखते हैं, है ना, वीडियो लंबी हो होने देना, कोई बात नहीं, क्वेश्चन समझ में आना जरूरी है। हटा रहा हूं मैं, थोड़ा बुद्धि लगाने का कार्यक्रम करेंगे तब मजा आएगा। देखो होता क्या है, होता क्या है कि जब कभी तुमसे कोई पूछे ना कि यार तुम कोई फॉस्फोरस का एसिड बना दो, तो तुरंत तुम्हारे दिमाग में एक बात क्लिक करनी चाहिए कि देखो ये पार्ट तो जरूर होगा, P double bond O O H तो जरूर होगा, और यहां पर इस तरीके से बना दो, यहां क्या लगा होगा हम बाद में डिसाइड करेंगे, बट ये पार्ट तो होगा ही, बस इतनी जिद पे अड़ जाओ, कहानी बनने वाली है। फिर आइए देखते हैं। अब हमारे पास दो फॉस्फोरस थे, तो हमने क्या किया, पहले हम कहानी पर अड़ गए जिद में, ठीक है। एक तो भैया ये होगा, और इसका कोई एक्सेप्शन नहीं है, आप समझिए कि कोई एक्सेप्शन वगैरह होने वाला, लॉजिकली ये बना है तो ये ठीक लगेगा आपको, ठीक है। तो पहले हमने देखा अच्छा हमारे पास दो फॉस्फोरस है तो पहले मैं ये बनाऊंगा, ठीक है। अब बनाने के बाद अब सोचना शुरू करो कि यार देखो चारों ऑक्सीजन तो खर्च हो गए, चार ऑक्सीजन तो खर्च हो गए, दो हाइड्रोजन खर्च हो गए, अब मैं क्या करूं, मेरे पास एक ऑक्सीजन है तो मैं इसको क्या करूंगा, इस बीच में रख दूंगा, बाकी ताकि आपको क्या हो रहा है एकदम देखिए यहाँ पर एच और यहाँ पर एच बनाने का पूरा मौका मिल जाए। अब हमें समझ में आ गया कि यहाँ पर पीएच बॉन्ड है, यहाँ पर पीएच बॉन्ड है। अगर पीएच पीएच बॉन्ड है तो ये गारंटी है कि ये रिड्यूसिंग एजेंट की तरह काम करेंगे, क्योंकि अभी बताया मैंने रिड्यूसिंग एजेंट वहीं हो सकते हैं जो पीएच बॉन्ड रखते हैं। तो इसका मतलब जवाब यहाँ मिल जाएगा। आप इनको चेक करिएगा, सुनिएगा ध्यान से, आप इनको चेक करिएगा, यहाँ पर छह ऑक्सीजन दिखेंगे, कितने, छह ऑक्सीजन दिखेंगे, तो यहाँ पर सिक्स ओ एच रहेगा। स्ट्रक्चर बना के बता दिया जाएगा आपको, चलिए देख लेते हैं। यहां पर कुछ ऐसा होने वाला है, ठीक है। देखो P double bond O O H तो कंफर्म ही था, मैंने सिर्फ एक ओ एच लगाया है, तो ये हो गया, इसका स्ट्रक्चर ये हो जाएगा। अब जैसे सेवन लिखा हुआ है तो क्या करना है, इसमें देखो सिक्स और सेवन में अंतर कितना, सिर्फ एक ऑक्सीजन डाल दो, सेवन में एक ऑक्सीजन यहां डाल दोगे तो इसका स्ट्रक्चर बन जाएगा। कहानी क्लियर है। आइए अगला देखते हैं। Sum of pi bonds present in peroxodisulphuric acid. Peroxodisulphuric, अच्छा ये देखो पहले पहचानने का तरीका ढूंढो। डाइसल्फ्यूरिक एसिड का मतलब क्या है? डाइसल्फ्यूरिक एसिड का एक्चुअली मतलब पायरोसल्फ्यूरिक एसिड ही होता है, ठीक है। तो चलो पहले इसको सिखाता हूं। पायरोसल्फ्यूरिक एसिड क्या होता है सर? दो सल्फ्यूरिक एसिड लेना है, वहां से एक वाटर मॉलिक्यूल निकाल देना है, क्या सल्फ्यूरिक एसिड यही है? बोल भाई, क्या सल्फ्यूरिक एसिड यही है? बोल भैया, क्या सल्फ्यूरिक एसिड यही है? दो सल्फ्यूरिक एसिड मैंने बनाए है ना। पायरो के टाइम पे हमें क्या करना होता है, यहां से वाटर मॉलिक्यूल को हटाना है, बीच में ऑक्सीजन लगाना है। ये देखो ये कौन बना भैया, ये बन गया पायरोसल्फ्यूरिक एसिड। मामला क्लियर है क्या? एक बार थोड़ा ठीक से लिखना पड़ेगा, इज्जत से लगे कि हाँ भैया ये टीचर भी ठीक ठाक लिख ले जा रहा है, है ना। हाँ नालायक को जज ही करो तुम। ये देखो ये हो जाएगा आपका पायरोसल्फ्यूरिक एसिड, ठीक है। तो पायरोसल्फ्यूरिक एसिड में कितने पाई बॉन्ड, एक दो तीन चार, चार पाई बॉन्ड, यहां पर फोर पाई बॉन्ड, इसको कहते हैं पायरोसल्फ्यूरिक एसिड। अब देखिए डाइसल्फ्यूरिक का मतलब भी पायरो ही होता है, ठीक है जी। तो पहले तो भैया नकलची प्राणी बनिए, वहां तक की बात को छाप लीजिए, double bond O double bond O O H, देखो यहां तक की बात छाप ली। लेकिन अब परऑक्सो डाइसल्फ्यूरिक एसिड में देखो लिखा है परऑक्सो, परऑक्सो का मतलब है परऑक्साइड बॉन्ड, परऑक्सो का मतलब है परऑक्साइड बॉन्ड, तो ये रहा परऑक्साइड। तो हमें क्या करना है, दो सल्फ्यूरिक एसिड के पार्ट के बीच में ये परऑक्सो वाला बॉन्ड लगा देना है। कहानी है क्लियर, कहानी समझ में आ गई। तो ये रहा। अच्छा यहां पर कितने पाई बॉन्ड, एक दो तीन चार, चार पाई बॉन्ड, तो जोड़ने के बाद कितना आया भैया, आठ। टोटल पाई बॉन्ड कितने हैं भैया जी, यहां पर आठ। समझ में आ गया होगा। अगला देखते हैं, reaction of the thionyl chloride. अब बताइए थायोनिल क्लोराइड क्या होता है, that is S O C L two, S O C L two with white phosphorus. देखो ये मैं जिस तरीके से पढ़ाता हूं कभी नहीं बोलोगे, तो इसलिए मैं उस पूरे पोर्शन को एक बार दोबारा पढ़ाऊंगा। पी फोर लिया, ठीक है, बाकी रिएक्शन हम बाद में देखते हैं, पहले मैं कुछ समझा देता हूं, सिखाना जरूरी है आपके लिए। एक तो ये, एक होता है sulphuryl chloride, that is S O two C L two, that is S O two C L two, ठीक है जी। अब होता क्या है कि ये दोनों ऑक्सीडाइजिंग एजेंट्स हैं, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट्स हैं, और होगा क्या, ये क्लोरीन देने का काम करते हैं, ऐसे समझ लो, ये क्लोरिनेटिंग एजेंट भी बोले जाते हैं क्योंकि ये क्लोरीन प्रोवाइडर का काम करते हैं। क्लिक, ठीक है भाई, इधर देखो समझा, यहां पे जो सल्फर है उस पर प्लस सिक्स ऑक्सीडेशन स्टेट है, यहां पर जो सल्फर है उस पर प्लस फोर ऑक्सीडेशन स्टेट है, इस सल्फर पर प्लस फोर ऑक्सीडेशन स्टेट है और इस सल्फर पर प्लस सिक्स ऑक्सीडेशन स्टेट है। आप बताइए किसका ऑक्सीडाइजिंग पावर ज्यादा है? जिस पर ज्यादा ऑक्सीडेशन स्टेट वो अपने आप को अच्छे से लोअर डाउन कर सकता है, इसका मतलब ये ज्यादा ऑक्सीडाइजिंग पावर रखता है। अब जो ज्यादा ऑक्सीडाइजिंग पावर रखता है और ये करता क्या पता है, क्लोरीन देने का काम करता है, इसको कहते हैं सल्फ्यूरिल क्लोराइड। तो ये क्लोरीन पी फोर के साथ रिएक्शन करेगा और बहुत अच्छे तरीके से ऑक्सीडेशन होगा। तो अब की बार फॉस्फोरस प्लस फाइव में जाएगा, लेकिन थायोनिल के केस में सल्फर पे प्लस फोर है, सल्फर पे प्लस फोर है, तो इसका ऑक्सीडाइजिंग पावर उतना अच्छा नहीं है, इतना ज्यादा क्लोरीन वो प्रोवाइड नहीं कर पाएगा, तो सिर्फ यहां पर P C L three बनेगा। सिंपल सिंपल सिंपल, बात समझ में आई। तो प्लस सिक्स के केस में यहां पे प्लस फाइव बनेगा फॉस्फोरस का, प्लस फोर है तो भैया प्लस थ्री बनेगा। अरे रट्टा नहीं मारना रे लाल, लॉजिक है भाई, लॉजिक, लॉजिक फेंक के मारोगे तो लगेगा कि याद भी रहेगा। अच्छा, इस तरीके से याद रखना चाहो तो हाँ निश्चित रूप से दिमाग में टिकेगा। क्लियर मामला? आप चलो पढ़ लेते हैं, ठीक है। ये बात दिमाग में रखना, क्योंकि उन्होंने थायोनिल पूछा है तो जरूरी नहीं ना थायोनिल पूछेंगे। अरे भैया जी वो सल्फ्यूरिल भी आपसे पूछ सकते हैं, बस यहाँ पे सल्फ्यूरिल लिख देंगे, फिर आपका दिमाग पागल हो जाएगा, है ना। आइए देखते हैं, forms a white phosphorus compound A. अच्छा कंपाउंड ए, ए मतलब ये भाई साहब, ए बन गई, ठीक है। A on hydrolysis gives B, ये भैया हाइड्रोलिसिस पर वाटर डालने से ये क्या बनता है आपको पता ना, क्लोरीन हटता है, OH आता है, तो आप लिख सकते हो पी ओ एच थ्राइस, उसी को लिख सकते हैं H three P O three, that is phosphorus acid. और ये क्या एक डाईबेसिक एसिड है, ऑब्वियसली इसका स्ट्रक्चर बना के देखेंगे। डाईबेसिक का मतलब जानते हैं? अच्छा चलो बना लेते हैं। अच्छा इस स्ट्रक्चर के लिए मैंने क्या सिखाया, मैंने सिखाया कि जैसे आप फॉस्फोरस देखें तो पहले आप इतना बना लीजिए, ये पार्ट बना करके चुप रहिए, फिर आप चुप रहिए। अब सोचिए अब क्या करना है, समझिएगा। अब बचा क्या है, अब बचा ही सिर्फ क्या है यहां पर, दो ओ एच, दो ओ एच बचा है क्या? अरे नहीं रे भैया, देख लेते देख लेते। देखो यहां पर जब हमने इसको बनाया था तो दो ऑक्सीजन यूज किया, एक हाइड्रोजन, तो इसका मतलब हमारे पास एक ऑक्सीजन बचा लेकिन दो हाइड्रोजन बच गए, तो इसका मतलब एक OH तो एक H बन जाएगा। अच्छा डाई बेसिक क्यों बोला गया, क्योंकि दो OH ग्रुप है, ठीक है जी। तो ये डाई बेसिक है, ये मामला भी ठीक लग रहा है। तो A and B respectively are, अच्छा ये B कितना आसान था भाई, ये तो A और B पूछ रहा है। हम्म, हम्म, मजेदार है ना। देखो अब जैसे मैंने ये पढ़ाया, सेम क्वेश्चन में, सेम क्वेश्चन में क्या करेगा, थायोनिल की जगह पर सल्फ्यूरिल क्लोराइड लिख देगा SO2Cl2। Sulfuryl को कैसे याद रखोगे, सल्फ्यूरिक एसिड में कितना होता है, प्लस सिक्स ऑक्सीडेशन स्टेट। तो यहां देखिए, और सल्फ्यूरिक एसिड में दो OH होते हैं और उसी दो OH की जगह पर बस यहां पे क्लोरीन है, समझे ना भाई। यस, अगला देखिए, व्हाइट फॉस्फोरस फॉर्म से लिख देगा compound A which on hydrolysis gives B, और लिखेगा कि ये ट्राई बेसिक एसिड है, क्योंकि इसका अगर आप हाइड्रोलिसिस कराएं तो आपको क्या मिलता है, बोलो भैया जी, इसका अगर हाइड्रोलिसिस कराने लग गए तो आपको क्या मिलेगा, H three P O four. तो ये तो ट्राई बेसिक है, यहां पर तीन OH बॉन्ड्स आपको दिखते हैं। कहानी क्लियर है ना भाई, किसी को कोई समस्या नहीं होनी चाहिए, है ना। जो क्वेश्चन आया है उसके आसपास का एक आध क्वेश्चन और देखा करेंगे तो आनंद आपको भी आएगा। ये देखते हैं, Some reactions of NO2 relevant to photochemical smoke formation are। बहुत आसान है सोचने का, एक बेसिक सा बुद्धि लगाना, मतलब बहुत ज्यादा लगाना नहीं, ये ऑप्शन देख करके जवाब मारना है। वैसे सोचो, सनलाइट गिरेगा तो NO2 है, NO2, NO2 टूटेगा दो हिस्से में तो कैसे टूट सकता है, NO and oxygen, simple.
NO and इस तरीके से नेसेंट फॉर्म ऑफ ऑक्सीजन या एटॉमिक फॉर्म ऑफ ऑक्सीजन में टूट जाएगा। अच्छा जी, अब वो ये कह रहा है कि इन दोनों में से कोई एक एक्स होगा जो ए से रिएक्शन करके बी देगा, मतलब आगे भी कोई रिएक्शन करा रहा है। तो देखो ऐसे नहीं गेस होगा, तो हमें ऑप्शन देखना पड़ेगा। हाँ देखिए समझ में आ गया, O two and O three. अब इनमें से O two and O three किधर रिएक्शन कराओगे बताओ बताओ। आप क्या बोलोगे कि इधर मैं अगर ओ टू से करा दूं भेंट मुलाकात, है ना, O2 से करा दूं इनकी मुलाकात, तो O2 और ये नेसेंट ऑक्सीजन आपस में मिलकर के O3 बना लेंगे। ठीक है, तो समझ में आ गया होगा कि A क्या है O2, B क्या है O3, है ना, और आपका X क्या है भैया नेसेंट ऑक्सीजन, Y क्या है NO। तो ढूंढ लोगे अब, मान के चलता हूं कर ले जाओगे, ठीक है, बोल भी दिया मैंने। आइए अगला देखते हैं। A chlorine salt solution acidified with dilute HNO3 gives a curdy white precipitate. कहीं ना कहीं हमें समझ में आ रहा है ऑन एडिशन ऑफ AgNO3, AgNO3 के ऐड करने से व्हाइट प्रेसिपिटेट मिल रहा है, और ये कह रहे हैं कि शुरू में क्लोराइड सॉल्ट था। इसका मतलब समझ रहे हो प्रेसिपिटेट क्या होगा? अरे बोल दो ना भैया, प्रेसिपिटेट कौन? अरे AgCl। AgCl का प्रेसिपिटेट होगा जो कि व्हाइट कलर का होता है, और ये पॉसिबल है क्योंकि क्लोरीन सॉल्ट था और आपने करा क्या भैया, इसको एसिडिफाई करा और वहां पर AgNO3 डाल रखा है। तो AgNO3 का जो Ag plus होगा और ये सॉल्ट का, क्लोराइड सॉल्ट का जो Cl negative है, आपस में गठबंधन करके प्रेसिपिटेट डाउन हो जाएंगे, that is white colour. अच्छा, अब ये जो भाई साहब AgCl मिले हैं प्रेसिपिटेट के रूप में, ये आपको अमोनिया से टेस्ट करने की चीजें पढ़ाई जाती है ना, मेटल डी ब्लॉक के मेटल्स को डिटेक्ट करने के काम में आता है। एक कॉपर की रिएक्शन होती है और एक सिल्वर की रिएक्शन होती है, ठीक है, ये देख लेते हैं। अब आपका जो ये है, इसी को ए बोला गया है, इसी को इन्होंने ए बोला है। अब जो ये ए दिया गया है उसका ट्रीटमेंट किया गया आगे किसके साथ, NH4OH के साथ। इसकी आगे रिएक्शन होने वाली है NH4OH के साथ, ठीक है जी। तो NH4OH में क्या होगा, याद करिए, याद करिए पुराने दिन कैसे ये समझते थे अपन, Ag सुनो जी, नहीं नालायक हूं, AgNH3 twice, ठीक है जी। यहां पर क्या हो जाता है, पॉजिटिव चार्ज काउंटर करता था Cl negative, और ये आयनिक फॉर्म में है तो ये डिसॉल्व रहता है, ये डिसॉल्व हो जाता है, इसी वजह से क्लियर सॉल्यूशन हमें दिखाई देता है। क्लियर मामला नहीं याद आ रहा क्या? चलो याद करवा देता हूं, जैसा एनसीईआरटी में देखते हो वो देखना चाहो तो एक्चुअली ऐसा लिखा रहता है aqueous NH3 aqueous, aqueous form of NH3 का मतलब क्या है, NH3 with water, और NH3 with water का मतलब NH4OH। Clear है ना भाई? तो देख लेते हैं कहां पे लिखा गया है, पहला नहीं है, दूसरा, तीसरा, तीसरा ये रहा AgCl and this. Clear मामला? अगला सवाल है, a obtained by Ostwald method involving air oxidation of NH3।
देखो भैया तुम इस सब में फंसो उससे पहले मैं तुम्हें याद करवा देता हूँ, है ना। ओस्टवाल्ड मेथड में बताऊं, सिंपलेस्ट तरीका, बहुत कुछ सरदर्द लेने की जरूरत नहीं होती है। सीखेंगे थोड़ा सा पार्ट यहाँ पे मैं सिखा देता हूँ, फिर इसके बाद आगे बढ़ेंगे, है ना। देखो शुरुआत हम अमोनिया से करते हैं, ओस्टवाल्ड प्रोसेस में हम अमोनिया से शुरुआत करते हैं, हम इसका ऑक्सीडेशन करवाते हैं। O2 के प्रेजेंस में ऑक्सीडेशन होता है, प्लैटिनम या रोडियम आर एच, है ना, यहां पर एज ए कैटलिस्ट रहता है, तो मैं प्लैटिनम लिख देता हूं अभी, कैटलिस्ट रहता है। यहां पर नाइट्रोजन पे क्या है भैया, माइनस थ्री, यहां माइनस थ्री का है क्या ऑक्सीडेशन नंबर। ये ऑक्सीडाइज होता है तो पहले एनओ बनाता है, जहां पर नाइट्रोजन पर क्या भैया माइनस टू है, है ना, नहीं भैया प्लस टू है। अब देखिए माइनस थ्री से प्लस टू, ये क्या हुआ ऑक्सीडेशन, तो अभी एक बार ऑक्सीडेशन हुआ, अगला फिर से ऑक्सीडेशन होगा। हम इसको ऑक्सीजन के प्रेजेंस में बर्न कराएंगे तो एनओ जो है वो NO2 में कन्वर्ट हो जाएगा, जहां नाइट्रोजन पर प्लस फोर ऑक्सीडेशन स्टेट आएगा, जहां नाइट्रोजन पर प्लस फोर ऑक्सीडेशन स्टेट आएगा। और अभी बात और समझें, जब NO2 बन जाता है तो हम इसको क्या करते हैं, हाइड्रोलाइज करते हैं। जब इसकी हाइड्रोलिसिस करवाते हैं, समझिएगा ध्यान से, जब हम इसकी हाइड्रोलिसिस करवाते हैं तो नाइट्रोजन का जो प्लस फोर है वो भैया प्लस फाइव में कन्वर्ट होता है और हमें मिलता है एच एन ओ थ्री, ठीक है, जो कि एक बार तो ऑक्सीडाइज होगा, डिसप्रपोर्शनेशन रिएक्शन होती है, तो प्लस फोर से प्लस फाइव आना ऑक्सीडेशन, और प्लस फोर से प्लस टू जाना रिडक्शन, प्लस टू जाना क्या होता है रिडक्शन। तो इस तरीके से ये प्रोसेस भैया ओस्टवाल्ड मेथड में आता है। तो दिमाग में ना ये पिक्चर सेट करो, गलती होगी ही नहीं। आप जिस तरीके से एनसीईआरटी वाला पढ़ते हैं वो एनसीईआरटी वाली चीजों में वो सेट नहीं हो पाती है ना। यहां से याद करना बड़ा आसान है। क्या सोचना है, सोचना क्या, सोचना क्या, सोचना क्या, मेरे को क्या चाहिए ओस्टवाल्ड प्रोसेस से एच एन ओ थ्री, मतलब मेरे को नाइट्रोजन का प्लस फाइव चाहिए। बस प्लस फाइव तक पहुंचने का रास्ता छोटा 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 है। कैसे, यहां पर एन एच थ्री में क्या है, नाइट्रोजन पर माइनस थ्री, तो माइनस थ्री से हम आ गए पहले प्लस टू में, प्लस टू से प्लस फोर में, प्लस फोर से फिर हम प्लस फाइव में गए हैं। कहानी खत्म, कितना आसान था। आइए अगला देखते हैं, अगला देखते हैं, पढ़ते हैं मतलब a obtained by Ostwald method involving air oxidation, air oxidation of NH3 upon further air, upon further air oxidation produces B, B मतलब NO2, B मतलब NO2। समझ में आया? B on hydration forms, B on hydration forms an oxo acid of nitrogen, means this, this is the oxo acid. ये जो है ना ऑक्सो एसिड ऑफ नाइट्रोजन, ये भाई साहब की बात हो रही है, प्लस फाइव वाई along with evolution of A, ये रहा NO gas, NO gas, NO gas evolve होता है, ठीक है जी। The oxo acid also produces A and gives positive brown ring test. देखो ब्राउन रिंग टेस्ट हमें समझ में क्या आता है कि वहां पर कहीं ना कहीं ब्राउन रिंग टेस्ट का मतलब होता है वहां पे नाइट्रेट है, NO3 नेगेटिव, और आपको पता है कि HNO3 जो है, HNO3 के अंदर क्या होता है, NO3 नेगेटिव है ना, वैसे नाइट्रेशन भी ये कराया करता है। तो यहाँ पर क्या है, NO3 नेगेटिव है। तो मामला समझ में भी आ रहा है कि ब्राउन रिंग टेस्ट तो आपको पूरा कंफर्म ही हो गया। तो बी और ए, तो NO and NO2, NO and NO2, this is the answer. समझ में आया होगा, ठीक है जी। आइए देखते हैं the number of molecules और ions from the following which do not have odd electrons of odd number of electrons are. NO2 में पता है आपको एक ऑड इलेक्ट्रॉन होता है, NO2 में एक ऑड इलेक्ट्रॉन होता है, ICl4 नेगेटिव में पॉसिबल नहीं है, है ना। आयोडीन के किनारे 7 इलेक्ट्रॉन थे, एक और आ गया, नेगेटिव का मतलब एक और आ गया, तो आयोडीन के आउटर सेल में अब 8 इलेक्ट्रॉन है, जिसमें से 4 शेयर हो गए, 2 लोन पेयर के रूप में बचे रहेंगे, तो यहाँ पर ऑड इलेक्ट्रॉन नहीं है। BF3 की बात करें, सोचो बस ऐसे है ना, BF3 में क्या है, बोरॉन के किनारे आपका जो बी आर है, बोरॉन कह रहा हूं, ब्रोमीन के किनारे, ब्रोमीन के किनारे टोटल नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन 7 हैं, 7 में से 3 तो क्या कर गए, बॉन्ड बना गए, अगर 3 बॉन्ड बना गए तो बचे कितने, 4, पेयर में चले गए, है ना। तो ये लोन क्या है, यहाँ पे पेयर है, इन्होंने अनपेयर्ड पूछा था ना, ऑड, इन्होंने ऑड नंबर पूछा, तो यहाँ पर भी ऑड नंबर पॉसिबल नहीं है। क्लियर है, do not have odd number of electron. अच्छा एक तरीका और बताऊं, इसमें पूरा निकाल भी सकते हो, टोटल नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स गिन लो, सिंपल। इसमें क्या करो, टोटल नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स निकाल लो, कहानी ही खत्म हो जाएगी। ठीक है, मैं बॉन्ड बना के समझा रहा हूँ क्योंकि उसमें भी फील आ जाता है कि, अ, लोन पेयर कहाँ पे है, ऑड इलेक्ट्रॉन कहाँ पे है। ठीक है, जैसे ClO2, तो आप निकालेंगे तो निश्चित रूप से यहाँ पर क्या मिलेगा, अनपेयर्ड मिलना ही मिलना है भाई, है ना। क्लोरीन का कितना होता है, 17, क्लोरीन के अंदर 17 इलेक्ट्रॉन है। ठीक है, एक ऑक्सीजन में कितने इलेक्ट्रॉन है, क्लोरीन में 17 ही होता है ना, बोलना भाई, यस। एक ऑक्सीजन में कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं, ऑक्सीजन में कितने इलेक्ट्रॉन है मेरे भाई, 6। ऑक्सीजन में कितने इलेक्ट्रॉन, 8। हाँ, तो 8 दूनी 16, 16 जोड़ दें, बताइए अब बताओ कितना हुआ, ये ऑड नंबर है या इवन नंबर है? सर कैसी बातें कर रहे हो, अनपेयर्ड एक आएगा, है ना। तो मैं ऑड के लिए इस बता रहा हूँ कि एक एक ऑड आने वाला है, बाकी लोग तो पेयर्ड रहेंगे। NO2 प्लस में कहीं ना कहीं इन्होंने पॉजिटिव लगा के बचा लिया जी। नाइट्रोजन में कितने इलेक्ट्रॉन, आप कहेंगे 7 इलेक्ट्रॉन, नाइट्रोजन में 7 इलेक्ट्रॉन। ऑक्सीजन की बात करें तो इसी तरीके से 16, 16, लेकिन प्लस का मतलब एक घटा दीजिए। एक्चुअली ना आप इस तरीके से निकाल लो, टोटल नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन निकालो यार, आनंद में रहोगे। तो यहाँ पर आपको समझ में आ रहा है कि ये इवन नंबर आएगा। NO के केस में निकालोगे तो नाइट्रोजन में 7, ऑक्सीजन में 8, जोड़ करके ऑड, तो यहाँ पर एक ऑड तो आता ही है, है ना, एक ऑड तो आएगा ही आएगा। यहाँ पे एक्चुअली इस तरीके से लोन पेयर भी रहता है, लेकिन ऑड इलेक्ट्रॉन कहाँ पे, 1 2 3, तो यहाँ पर 3 इसका जवाब होगा। आइए अगला बढ़ देते हैं, काम करते हैं भैया। Total number of acidic oxides among this, जिसने मुझसे पढ़ा होगा उसको तो जैसे देखते देखते समझ में आ जाता है तुरंत। क्या भैया बताइए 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 बताइए, छांटिए। पहला क्या है, एसिडिक है या नहीं है? ये भाई साहब एसिडिक है, यस सर, ये है एसिडिक, क्लियर है, ये एसिडिक। NO2 कैसा होता है?
बोलो NO2 कैसा होता है? दो चीजें होती हैं, एक तो होता है N2O और एक होता है NO। NO तो नहीं लिखा ना इन्होंने, ये लिखा NO and N2O, ये जो होते हैं ये न्यूट्रल ऑक्साइड्स हैं। न्यूट्रल NO ही लिख दिया मैंने, ये भैया न्यूट्रल ऑक्साइड्स हैं। अरे भैया मिटा देता हूँ, कोई यहीं सीधा लैंड होगा वो समझेगा, पता नहीं कैसा मास्टर है, छाप रहा है ऊपर से नीचे तक है। ये क्या भैया, ये है न्यूट्रल, ये है न्यूट्रल ऑक्साइड, ठीक है, ये भी है न्यूट्रल, अब लिख सकते हैं ऑक्साइड, ठीक है, न्यूट्रल ऑक्साइड। NO2 कैसा है? निश्चित रूप से एसिडिक ऑक्साइड, क्लियर है भाई, एसिडिक ऑक्साइड। नाइट्रोजन क्या होता है भैया? एक नॉन मेटल, तो इनके ऑक्साइड यहां पर तो इन दोनों के लिए आप क्या बोलोगे, एसिडिक, लेकिन दो ही होते हैं, एक NO और एक N2O nitrogen के, जो कि कैसे होते हैं, जो कि न्यूट्रल होते हैं। क्लोरीन है, सल्फर है, इन दोनों के तो निश्चित रूप से एसिडिक ही हैं, इसमें कोई शक है ही नहीं, है ना। कार्बन मोनोऑक्साइड के बारे में भी आपको पता है कि ये न्यूट्रल होते हैं, तो यहाँ भैया देखो तीन के तीनों न्यूट्रल छाप दिए गए। अब देखिए CaO calcium oxide basic होता है, है ना, ये भी बेसिक होगा क्योंकि सोडियम एंड कैल्शियम मेटल्स हैं और इनके ऑक्साइड क्या होंगे भैया, बेसिक होंगे। और सिर्फ यही तर्क जो है पर्याप्त नहीं है, आप ऐसा भी कहा करिए है कि जो मेटल्स हैं अगर वो plus one plus two plus three oxidation state में है तभी उनके ऑक्साइड्स जो है, अ, उनके बेसिक होने के चांसेस हैं, अदरवाइज नहीं है। अगर वो plus five plus six plus seven हो जाए, भले वो मेटल हो, वहां पर भी एसिडिक ऑक्साइड बनता है। मामला क्लियर है? तो आप गिन ले जाइए क्या लिखा गया है, टोटल नंबर ऑफ एसिडिक, तो भैया गिनते हैं, एक दो तीन चार, चार, सिर्फ चार इसका जवाब है। क्लियर है मामला? यस। आइए अगला देखते हैं, bond dissociation energy of E H bond of E two, अच्छा एच टू ई हाइड्राइड, अच्छा 16 के ग्रुप का पूछा है और अभी वो कहेंगे ई देखो इनमें से कौन कौन सा है, और वो क्या कह रहे हैं, बॉन्ड डिसोसिएशन एनर्जी का ऑर्डर। बॉन्ड डिसोसिएशन एनर्जी किस बात पर डिपेंड करती है, उसकी स्ट्रेंथ पे। जो बॉन्ड ज्यादा मजबूत होगा उसको तोड़ने में उतनी ज्यादा एनर्जी लगेगी, समझ रहे हो ना बात को? हाँ, तो चलिए देख लेते हैं बॉन्ड कहाँ मजबूत होगा, जिसकी बॉन्ड लेंथ क्या होगी कम, जिसकी क्या होगी बॉन्ड लेंथ कम, वहीं पर होगी बॉन्ड स्ट्रेंथ ज्यादा। क्लियर है भाई मामला? यस सर। तो देख लीजिए ऑक्सीजन के साथ, ऑक्सीजन के साथ हाइड्रोजन की लेंथ कितनी होगी, छोटी सी होगी। जैसे जैसे आप सेंट्रल एटम ई की साइज को बढ़ाते जाएंगे बॉन्ड लेंथ बढ़ती जाएगी, तोड़ना उसका आसान हो जाएगा। क्लियर है भाई? ढूंढ लोगे? अच्छा, उन्होंने ये नहीं पूछा था भैया हाईएस्ट, वो ऑर्डर पूछ रहे हैं, तो यही ऑर्डर है, यही ऑर्डर है भैया, ए बी सी डी, ये ऑर्डर है, है ना, क्योंकि ए वाले की साइज जो है वो छोटी, डी वाले की साइज बड़ी। अगर डी रहा आपका ये टेलुरियम बड़ी साइज का, हाइड्रोजन के साथ उसकी अच्छी बैठती नहीं है, है ना, क्योंकि एक बड़े साइज का एक छोटे साइज का, तो बॉन्ड लेंथ बड़ी, बॉन्ड लेंथ बड़ी का मतलब आसानी से टूट सकता है, बॉन्ड डिसोसिएशन एनर्जी कम होगी। आइए अगला देखते हैं। ये क्वेश्चन मुझे थोड़ा सा थोड़ा अच्छा लगा, मतलब लगा कि हाँ ठीक है यार, हल्की सी बुद्धि लगा, नहीं बहुत ज्यादा नहीं, लेकिन ये जान लो अच्छा है। क्या लिखा है, सी एल ओ रेडिकल, फिर लिखा गया है एन ओ टू। तो पहले तो जाने ये आपका क्लोरीन, ऑक्सीजन, ऑक्सीजन पर ये रेडिकल, ऑक्सीजन पर रहा ये रेडिकल, तो सी एल ओ रेडिकल, फिर लिखा N O two. N O two के बारे में आपको पता है, ये यहाँ पर ऑड इलेक्ट्रॉन रहता है, बोलो भाई पता है क्या, यहाँ पर ऑड इलेक्ट्रॉन रहता है। एन ओ टू की शक्ल ऐसी होती है क्या? जो लिखा है बस उससे पहले लिख दो, बन गया। अब देखो ये और ये दोनों आपस में रिश्ते में आ रहे हैं और एक्स बना रहे हैं, मतलब इन दोनों के मिलने से एक ही कंपाउंड बनेगा, तो निश्चित रूप से ये इलेक्ट्रॉन और ये इलेक्ट्रॉन मिलके पेयर कर जाएंगे और बॉन्ड बना जाएंगे निश्चित रूप से। इसमें कोई शक और संदेह नाम की तो चीज ही नहीं है, इसमें कोई शक और संदेह नाम की तो चीज ही नहीं भाई, है ना। देखो कितना बढ़िया समझ में आया। अच्छा अब अगला क्या है, वाटर डालना है। अब सोच के देखो, बुद्धि, बुद्धि चाहिए इसके लिए, सिंपल बुद्धि। क्या वाटर, आपको पता है कि एच टू ओ में ऑक्सीजन अपने लोन पेयर के थ्रू अटैक करके क्या करता है, लोगों का हाइड्रेशन करता है। तो आप बताइए कहाँ जाना, जाना चाहेंगे, क्या वो यहाँ ऑक्स-, नाइट्रोजन पर आए, क्या वो यहाँ ऑक्सीजन पर आए, क्या वो यहाँ क्लोरीन पर आए? भैया ये कैसे पता करेंगे? अरे नालायकों, जहां पे जाने की जगह हो, जहां वैकेंट ऑर्बिटल हो, वहीं पर तो लोन पेयर दिया जाएगा ना जी। हाँ, तो यहां पर समझें, नाइट्रोजन के पास अब कोई वैकेंट ऑर्बिटल नहीं है, इसका कोवेलेंट बॉन्ड चार बनता है, चार बन चुका है, तो यहां पर तो आना बेकार है, ऑक्सीजन तक तो आना बेकार है, इसको कोई अब एक ही जगह आओगे, वाटर जहां अटैक करेगा that is chlorine. और आपको पता है वाटर जहां अटैक करता है वो वहां OH छोड़ता है और H plus निकाल लेता है, तो OH इनके साथ छोड़ जाएगा। इसका मतलब क्या है समझिएगा, यहां पे क्या होगा, यहां पे इस तरीके से समझ जाओगे, तो यहां पे मैं लिखूंगा सी एल ओ एच। ये OH किसने दिया भैया, वाटर ने, है ना, क्योंकि वाटर जब भी क-, किसी पे भी अटैक करता है तो उधर वो OH छोड़ता है और H plus अपना लेके वापस चला जाता है। और वो जो H plus होता है, देखिएगा जब ये अटैक करेंगे तो समझिए ये इनके पास आ गए और यहाँ के इलेक्ट्रॉन जंप करके ये यहाँ आ जाएंगे, ठीक है। तो ये कैसा बनेगा, O नेगेटिव और बनेगा N O two, O negative and जिसको लिख दिया मैंने एन ओ टू। अब जो ये O नेगेटिव है वो वाटर के H plus के साथ गठबंधन कर लेगा, क्योंकि यहाँ तो OH दिया उसने तो यहाँ H plus देगा, तो ये बन जाएगा। और इसको थोड़ा शकल थोड़ा ठीक से देखें तो ये कुछ और नहीं, ये एच एन ओ थ्री है। देखने में थोड़ा अजीब लग रहा है, है लेकिन क्या वो H N O three, this is H N O three. अरे नालायकों कुछ नहीं करना, चलो पहले ही समझ लो, पहले ही समझ लो, पहले ये आना जरूरी है क्योंकि ये लॉजिकल है। आप सीख गए, अब एक तरीका देखो, पहले सीख जाओ, पहले ये जरूरी है, ठीक है। अब आते हैं इस पे, हम क्या करते थे, सर मुझे तो बॉन्ड तोड़ने की आदत है, तो चलिए बॉन्ड तोड़ करके बताता हूं मैं आपको। देखिए यहां पर क्या बोलोगे, यहां पर ये बॉन्ड टूटे, क्यों टूटेगा वो उसका रीजन समझिएगा, कैसे टूटेगा। ऑक्सीजन ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है, ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव के ऊपर होता है डेल नेगेटिव चार्ज, कम इलेक्ट्रोनेगेटिव हमारा क्लोरीन, तो इस पर क्या आएगा डेल पॉजिटिव चार्ज। और जिधर पॉजिटिव होता है उधर OH नेगेटिव आता है, जिधर डेल नेगेटिव होता है उधर H plus आता है। कितना आसान हो गया। तो देख लीजिए ये एच एन ओ थ्री और ये सी एल ओ एच, तो कहानी क्लियर हो चुकी है, जवाब आपको मिल चुका होगा। एच सी एल नहीं एच ओ सी एल बनेगा। ये रहा, ये रहा भैया जी, ये रहा।
आसान है कि नहीं बताओ? आसान है, लॉजिकल है। मुझे अच्छा भी इसीलिए लगा कि हाँ थोड़ा सा तो चलो बुद्धि लगाने का काम ये कर तो रहे हैं एटलीस्ट, समझ रहे हो। अच्छा एक बात बताओ, अगर मैं तुमसे कहूँ कि मैं इसकी रिएक्शन एच सी एल के साथ कराऊं तो तुम क्या बनाओगे? मैं इसकी रिएक्शन एच सी एल के साथ कराना चाहता हूँ, सोच के देखो, अगर मैं इसकी रिएक्शन एच सी एल के साथ कराऊं तो क्या बनेगा? एच सी एल के साथ रिएक्शन कराने पर क्या बनेगा? तो एच सी एल भी क्या करेगा? तोड़ेगा, एच प्लस इधर, सी एल इधर, सी एल टू गैस निकल जाएगा और एच एन ओ थ्री निकल जाएगा। अरे समझ आया क्या? खोपड़ी लगाने से काम बनता है। आइए अगला देखते हैं। The oxidation state of phosphorus in hypophosphoric acid, hypophosphoric acid, ये देखो भैया इन्होंने पूछा है हाइपोफॉस्फोरिक, है ना, हाइपोफॉस्फोरस पूछते तो सिंपल था ये H three P O two, this is hypophosphorous acid, लेकिन इन्होंने पूछा हाइपोफॉस्फोरिक, रिक, रिक, हाइपोफॉस्फोरिक एसिड में प्लस फोर ऑक्सीडेशन स्टेट देखने को मिलता है। यहां पर, यहां पर क्या बोलेंगे? हाइपोफॉस्फोरस में क्या मिलेगा? बोलो बोलो बोलो, दोनों एक साथ निपटा लेते हैं। हाइपोफॉस्फोरस, हाइपोफॉस्फोरस एसिड, हाइपोफॉस्फोरस एसिड में आप निकाल के चेक करेंगे तो प्लस वन ऑक्सीडेशन स्टेट यहाँ पर फॉस्फोरस पे आएगा, बट यहाँ पे प्लस फोर आता है, है ना, तो यहाँ पर प्लस फोर लिख सकते हो। अगर मैं स्ट्रक्चर की बात करूं तो this is H four P two, H four, H four P two O six, है ना, H four P two O six देख लेते हैं, छः, आ, ये हो जाएगा बारह, चार घटा दिया, हाँ ठीक है, प्लस फोर ही आता है, ठीक है, H four P two O six. तो ये एक्चुअली ये है, इसका स्ट्रक्चर बना लीजिएगा, पेपर में स्ट्रक्चर भी पूछ सकता है, इसके स्ट्रक्चर पे क्वेश्चन आते हैं, ठीक है, कर लोगे ना जी। हाँ, गलती बच्चा करता है यहाँ पर, क्या होता है उसके दिमाग में हर बार हाइपोफॉस्फोरस ही चल रहा होता है, सिंपलेस्ट वाला, मतलब ये सिंपल था, ये वो सोचता नहीं है, है ना, और इन्होंने बाकायदा टेबल बना के एनसीईआरटी में मेंशन करी है, तो आना तो चाहिए ना जी। आइए अगला देखते हैं। Statement one, chlorine can easily combine with oxygen to form oxides. कहानी तो ठीक है, मिलकर के बहुत सारे क्लोरीन के ऑक्साइड्स बनते हैं, क्लोरीन और ऑक्सीजन मिलकर बहुत सारे ऑक्साइड बनाते हैं जी। अच्छा, and the product has a tendency to explode. हाँ, क्योंकि क्लोरीन के जो भी ऑक्साइड्स होंगे, तो मान लीजिए आपने ले लिया C L two O seven, यहाँ पर भरपूर क्लोरीन है, जैसे हीट होगा, होता क्या है कि ये जो C L two O seven है, अगर सॉलिड स्टेट में है ना, तो वो क्या होगा, सी एल टू गैस के फॉर्म में हीट करते ही कन्वर्ट हो जाता है, और जो ओ टू है वो भी निकल जाता है, ऑक्सीजन सारा इस तरीके से, ठीक है जी। तो आप समझ के देखो कि यहाँ पर हुआ क्या, पहले सॉलिड था, बाद में दोनों गैस बन गए। तो अगर मान लो कि आप ऐसे समझो, अच्छा आप जानते हो एक्सप्लोजन क्यों होता है? एक्सप्लोजन ऐसे होता है, देखो छोटी सी जगह होती है, इसमें थोड़ा सा सॉलिड होता है, छोटी सी जगह होती है, इसमें थोड़ा सा सॉलिड होता है, और यहाँ पर मान लीजिए आपने हीट करना शुरू किया, मान लीजिए इसको आपने यहाँ रखा और हीट करना शुरू किया, अब ये जो सॉलिड है वो गैस के फॉर्म में कन्वर्ट होने लग गया, तो ये ज्यादा वॉल्यूम ऑक्यूपाई करेगा, करेगा कि नहीं करेगा? यस सर। और जैसे जैसे वॉल्यूम बढ़ता जाएगा, ये जो, ये जो है ना भैया, ये फट जाएगा, जिससे आपने उसको पकड़ रखा है, ढक रखा है, है ना, जो कुछ भी होगा पर्दा वो पूरी तरह से फट जाएगा, तो इसको एक्सप्लोजन कहते हैं। तो एक्सप्लोजन का बेसिक कॉन्सेप्ट ये है कि वहां पर वॉल्यूम को हमें बढ़ाना है और इतना बढ़ा देना है कि वो फट जाए, दैट्स इट. तो ये टेंडेंसी है, मामला कहीं सही लग रहा है। अगला पढ़ते हैं, chemical reactivity of an element can be determined by its reaction with oxygen and halogens. Obviously अक्सर हम पहले इन्हीं से मुलाकात कराते हैं, है ना, उनके ऑक्साइड्स बनाते हैं, उनके क्लोराइड्स, उनके ब्रोमाइड्स बना करके हम उनके रिएक्टिविटी को चेक करते हैं। तो बेसिक सी बात है यार, है ना। तो statement one and two both are true, both are true, ठीक है, ओके, मिल जाएगा आपको जवाब यहाँ पे। Sum of oxidation state of bromine in bromic acid. Bromic acid क्या होता है भैया? Bromic acid H B R O three, this is bromic acid, and perbromic acid is H B R O four, H B R O four. जैसे क्लोरीन होता था ना, तो हम क्या कहते थे, परक्लोरिक एसिड, तो बस परब्रोमिक बोल रहे हैं। यहाँ ब्रोमिक एसिड में जो ब्रोमीन है उस पर प्लस फाइव का ऑक्सीडेशन स्टेट है, और यहाँ पर आप बोलेंगे प्लस सेवन का ऑक्सीडेशन स्टेट है। क्वेश्चन क्या था? सम ऑफ ऑक्सीडेशन स्टेट। अच्छा, तो सेवन एंड, uh, ये फाइव जोड़ दो, सात और पांच मिलके शायद तेरह होते हैं, तो जवाब यहाँ पर लिख दिया जाएगा। अगला देखते हैं, ये भैया बहुत बढ़िया सवाल है, है ना। Water gas shift reaction. Water gas shift reaction को ऐसा समझना होता है। अच्छा, पहले जानो वाटर गैस क्या होता है। कार्बन मोनोऑक्साइड और H2 का जो मिश्रण है उसको हम वाटर गैस कहते हैं। तो वाटर गैस शिफ्ट रिएक्शन में क्या होता है कि आप वाटर यूज करके, वाटर गैस यूज करके एक्चुअली आप क्या करते हो, कार्बन मोनोऑक्साइड लेते हो और वाटर लेते हो, है ना। यहाँ पर कोई कैटलिस्ट यूज करना जरूरी होता है, कैटलिस्ट होता है, कुछ ऑक्साइड्स वगैरह होते हैं, ठीक है। जो यहाँ पर हम कुछ कैटलिस्ट यूज करते हैं तो होता क्या है, जो कार्बन मोनोऑक्साइड है ना वो भैया इनका भी रिडक्शन कर देता है और ये H2O से H2 निकाल के बाहर कर देगा और खुद का CO, ये देखिए पहला वाला ही रहता है, जो CO है वो CO2 के गैस फॉर्म में निकल जाता है। मैं आपको बता देता हूँ, पहले मैं एक्सप्लेन कर दूंगा फिर इस पर आता हूँ। ये है वाटर गैस शिफ्ट रिएक्शन, जहां पर हम कार्बन मोनोऑक्साइड को as a reducing agent treat करते हैं। ये एक रिड्यूसिंग एजेंट की तरह काम करता है, ये खुद को ऑक्सीडाइज करता है और इस वाटर को रिड्यूस कर देता है। समझ बात आ गई। यहाँ H प्लस था, यहाँ देखिए यहाँ हाइड्रोजन पर प्लस वन है, यहाँ पर जीरो है, तो इसका हाइड्रोजन का रिडक्शन होता है और इस तरीके से हम H2 गैस की कंसंट्रेशन को बढ़ाते हैं। देखो यहाँ पर भी H2 था लेकिन यहाँ H2 कम है, तो हमें करना क्या होता है, कार्बन मोनोऑक्साइड की खपत करनी होती है।
ये खत्म करना है हिस्सा और हमें H2 की कंसंट्रेशन बढ़ानी है, समझ रहे हो ना बात को। तो इसलिए यहाँ पर ऐसा रिएक्शन कराया कि कार्बन मोनोऑक्साइड देखिए प्रोडक्ट साइड में नहीं दिखेगा, H2 दिखेगा। सर CO2 आ गया, फिर भी तो देखिए दोनों गैस हैं, दोनों का मिक्सचर मिलेगा, इसका मतलब सर साफ सुथरा प्रोडक्ट नहीं मिला। तो हम क्या करते हैं, इसकी स्क्रबिंग करवा देते हैं, इस पूरे गैस को हम पास कर देते हैं एक आर्सेनेट का, सोडियम आर्सेनेट का एक समझिए सोल्यूशन होता है, उससे जब पास होता है तो उस आर्सेनेट से भैया CO2 वहां पे रुक जाता है और H2 gas पास होकर के साफ सुथरा मिल जाती है। ये प्रोसेस था वाटर गैस शिफ्ट रिएक्शन का। तो यहाँ पर देखिए कैटलिस्ट है और टेम्परेचर, ये वाली चीज़ सही है। क्लियर मामला? तो थोड़ा सा हम एक्स्ट्रा भी सीखते रहें तो ज़्यादा आनंद आएगा। The compound has the largest this bond angle in this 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 is simple है यार, N S three C H four में सबसे ज़्यादा आएगा, ऑब्वियसली कोई लोन पेयर नहीं है, ज़्यादा कुछ लॉजिक लगाने की जरूरत है क्या? यहाँ देखो एक लोन पेयर, यहाँ कोई लोन पेयर नहीं है, यहाँ दो लोन पेयर, यहाँ पे भी दो लोन पेयर। जहाँ एक लोन पेयर है बिना सोचे एंगल भी लिखने की जरूरत नहीं है, आप सी एच फोर बताइए और आगे निकल जाइए, सी एच फोर बताइए और आगे निकल जाइए। अगला देखिए, a compound A, a compound A B three N three H three C L three, है ना, ये बोराजीन के फॉर्मेशन के टाइम पे रिएक्शन पढ़ते हैं हम, B three N three H three C L three, है ना, तीन बार क्या है हमें, चार बार हमें तीन तीन लिखना पड़ता है। ये हमारा कंपाउंड ए है। अच्छा चलो मान लिया। Reacts with L I B H four, L I B H four के केस में आप क्या बोलते हो, L I B H four to form inorganic benzene. यहां जो बन रहा है that is inorganic benzene, B three N three H six, B three N three H six. Clear मामला? B three N three H six कैसे हुआ होगा समझना चाहेंगे? देखिए L I B H four को थोड़ा ध्यान से देखोगे तो ये आपको समझ में आएगा, ये हाइड्राइड डोनर का काम करते हैं। एल आई एच और बी एच थ्री इनका ये मिश्रण है, L I H and B H three. तो एल आई एच का थोड़ा पोस्टमार्टम करें तो आपको समझ में आएगा कि ये कुछ और नहीं, लिथियम पर पॉजिटिव लेके घूमते हैं और एच पर नेगेटिव लेकर के घूमते हैं। तो इसका मतलब क्या हुआ कि ये जरूरत पड़ने पर एच नेगेटिव प्रोवाइड करेंगे और ये क्या करेंगे, एच नेगेटिव अटैक करेंगे, क्लोरीन यहाँ से हटते जाएंगे। तो तीन क्लोरीन हटेगा, तीन हाइड्रोजन इनकी जगह पर आता है और जो लिथियम है वो क्लोरीन के साथ एल आई सी एल के फॉर्म में हट जाता है। बट हमें ये क्या मिला, दिस इज इनऑर्गेनिक बेंजीन, और इनऑर्गेनिक बेंजीन को हम क्या बोलते हैं, बोराजीन, बोराजोल, बोराजोल या बोराजीन या इनऑर्गेनिक बेंजीन बोलते हैं। क्लियर मामला? तो ये हमारा inorganic benzene that is B. ठीक, अब लिखा है ए रिएक्ट्स विथ सी, ये जो ए है रिएक्ट्स विथ सी, सी क्या है भैया, अच्छा C to form, to form this, जहां पे लिखा है B three N three H three, फिर क्या है सी एच थ्री। ओ भाई साहब कितने थ्री, सी एच थ्री के बाद भी थ्री, सी एच थ्री के बाद भी थ्री, थ्री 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 थ्री। अब जो बना बुद्धि लगाना है, अरे हमने क्या किया, क्लोरीन तीनों हटाए, उसके पे सी एच थ्री लेके आए। तो देखो हुआ क्या होगा कि ये देखो सी एल नेगेटिव के रूप में निकलेगा, तो यहाँ पर सी एच थ्री नेगेटिव के रूप में आना चाहिए अटैक करने के लिए। तो हमें पता है एक चीज़ हम पढ़ते हैं ना, ये पढ़ते हैं क्या, Grignard reagent, that is C H three M G B R, इन्होंने यूज किया है क्या, हाँ C H three M G B R है ना, तो C H three M G B R, जहां से जो न्यूक्लियोफाइल मिलता है that nucleophile is C H three negative, और ये C H three negative attack करके तीन के तीनों क्लोरीन्स को हटा देते हैं। तो इसमें ज़्यादा ढूंढने की जरूरत तो है नहीं, बोराजीन एंड दिस। देखो क्लियर मामला, क्योंकि इन्होंने यहाँ पे देखिएगा उन्होंने क्या पूछा है, बी के बारे में पूछा है कि इनऑर्गेनिक बेंजीन का दूसरा नाम क्या है एक तरीके से, ठीक है, और उन्होंने पूछा कि ये किससे बना रहे हो। क्लियर है कि नहीं मामला? यस सर। आइए अगला देखते हैं। On heating compound A gives a gas, ये बहुत पूछते हैं, पहले मैं बता ही देता हूँ, हम बाद में पढ़ेंगे जी। आइए देखते हैं हमें करना क्या होता है। इसके दो तरीके हैं सीखने के, एक तो होता है भैया डायरेक्ट सीख लो, पहले प्रोडक्ट आना चाहिए, प्रोडक्ट आ जाए फिर हम बुद्धि उद्धि लगाना सीखेंगे। चलिए देखते हैं, प्रोडक्ट निकालना सीखें, उससे ज़्यादा आनंद आता है। देखो हाइड्रोजन है यहाँ पे, हाइड्रोजन कितने हैं, आठ, आठ हाइड्रोजन को ना एज अ वाटर निकालना है, कहानी खत्म, एज अ वाटर निकालना है। तो बताइए आठ हाइड्रोजन को वाटर के रूप में निकालें तो फोर टाइम एच टू ओ निकलेगा जी, फोर टाइम एच टू ओ। अब चार बार वाटर निकालोगे, हाइड्रोजन चला गया, चार ऑक्सीजन कम हुए, अगर चार ऑक्सीजन कम हुए तो क्रोमियम का एक oxide that is C R two O three बनेगा। देख लीजिए ये part C R two O three, क्योंकि चार ऑक्सीजन तो हट गया, अब हाइड्रोजन हट गए तो बचा क्या, एन टू, दो बार बच गया, मतलब एन टू बच जाएगा, तो यहां से एन टू गैस तो बनेगा। क्लियर है ना जी। यहां देखिए, यहां से भी वाटर घटाना है, देखो कितने हाइड्रोजन, चार, चार हाइड्रोजन से हम दो वाटर घटा सकते हैं। अगर हमने दो वाटर घटाए तो ये सारे चले जाएंगे, देखिए ऑक्सीजन सारे चले गए, हाइड्रोजन तो बचा क्या, सिर्फ एन टू गैस। अगला देखते हैं, लेड नाइट्रेट को अगर मैं हीट करूं तो लेड नाइट्रेट से हमको पता है कि क्या बनता है, लेड का ऑक्साइड बनता है और एन ओ टू गैस बनती है ब्राउन कलर की। अच्छा जी, N A N three azides को हीट करने पर टू टाइम ले लो, टू टाइम एजाइड्स को हीट करने पर सोडियम भैया नीचे छूट जाता है और एन टू गैस का हमें पूरा गैस चैम्बर भरा हुआ मिल जाता है जी, है ना, थ्री टाइम एच टू। तो ये प्योरेस्ट, ये पढ़ते हैं ना प्योरेस्ट फॉर्म ऑफ एन टू बनाने का मेथड बताइए, तो ये मेथड प्योरेस्ट फॉर्म का है। क्यों? क्योंकि यार इसको हीट करोगे, सोचो ना एक चैम्बर है जिसमें सिर्फ ये प्रेजेंट है, हीट किया सोडियम नीचे रह जाएगा और ये गैस के फॉर्म में इकट्ठा हो जाएंगे ऊपर, हम उनको एक अलग में जाकर के चैम्बर में इकट्ठा कर देंगे, तो साफ सुथरा एन टू मिलने का चांस यहाँ बहुत ज़्यादा होता है। तो एन टू बनाने के ये तीन मेथड है, बट ये नहीं है। चलो भैया अब पढ़ते हैं ऑन हीटिंग कंपाउंड्स, ये जानना जरूरी था इसलिए मैंने अभी क्वेश्चन नहीं पढ़ा था। आइए देखते हैं क्वेश्चन में क्या कह रहा है। On heating compound A gives a gas B which is constituent of air. ले भाई इन्होंने खुद ही बता दिया भाई, एयर में कौन रहता है, एन टू। हीट करते ही समझ में आ गया, देखो बुद्धि लग गया।
बी यहाँ पर क्या है, बी यहाँ पर N2 है। The gas when treated with H2, अच्छा treated with H2 in presence of catalyst gives another gas C। जब N2 की रिएक्शन हम H2 के साथ कराएं, हेबर्स प्रोसेस कह रहा है ये, और कह रहा है कि वहां पे कैटलिस्ट है, वहां पर iron oxide as a catalyst है, यहाँ पे लिखा नहीं है, रहता है। तो ये आपस में रिएक्शन करके क्या बनाते हैं बोलो, NH3 gas बनाते हैं, और this is C, NH3 gas is C, N2 is B, N2 is B। Clear है? आप देखते हैं C which is basic in nature, ये क्या है, basic in nature. A should not be obtained by, अब अच्छा ए शुड, अच्छा ए क्या नहीं होगा जहां से हीट शुरू करी गई थी, आहो कितना आसान है, ये रहा सी। अरे यही तो सिर्फ ऐसा है क्योंकि शुड नॉट लिख दिया है ना इन्होंने, सिर्फ यही है जहां पर N2 gas नहीं बनती, बाकी हर जगह से N2 gas बनती है और बाकी रिएक्शन हो पाएगी। समझ रहे हो, उलझा रहे, बहुत छोटी सी बात थी। आइए अगला देखते हैं, पायरोफॉस्फोरिक एसिड कंटेन्स। मैं स्ट्रक्चर बनाऊंगा, ये सब देखना आप शायद आपकी हिम्मत में है। देखते हैं पायरोफॉस्फोरिक एसिड क्या होता है। पहले बताओ फॉस्फोरिक एसिड क्या है। This is phosphoric acid. Pyro के टाइम पे हमें क्या करना होता है, इसको टू टाइम करके वाटर निकाल दो। दो आपको क्या करना होता है, दो मॉलिक्यूल्स को पास लाए, वहां से के एक वाटर मॉलिक्यूल हटा दिया जाता है। तो यहां पर क्या बनेगा बोल भाई, H three P O four में से वाटर घटा तो देखिए हाइड्रोजन कितने हैं, छह में से दो गया तो चार, चार हाइड्रोजन, दो बार फॉस्फोरस, आठ ऑक्सीजन में से एक गया तो सात, H four P two O seven. तो पहले पता चला कि भैया ये पायरोफॉस्फोरिक एसिड है। अब स्ट्रक्चर की बात करते हैं, स्ट्रक्चर कहाँ बनाएंगे जी, हम्म, चलो यहाँ पे बना देता हूँ, ठीक है, यहाँ बना देता हूँ, यहाँ बना देता हूँ, क्लियर है, देख लेना भैया। हमने आपको अभी बताया था कि कभी भी, कभी भी आपसे कोई कहे कि फॉस्फोरस का ना मेरे को एक एसिड बना के दिखाओ, तो बिना सोचे पहले ये बनाओ। वो, वो सोच रहा होगा क्यों बना रहे हो, उसको सोचने दो। तो मैं इतना काम पहले कर लेना है। दो फॉस्फोरस थे, दोनों फॉस्फोरस को पहले इस इज्जत से नवाजिए, इज्जत से नवाजिए, नवाज दिया सर। अब देखिए दो हाइड्रोजन यूज कर दिए गए और ऑक्सीजन हमने चार यूज कर दिए हैं, चार यूज कर दिए हैं। अभी हमारे पास दो हाइड्रोजन बचे हैं, तो दो हाइड्रोजन अक्सर हाइड्रोजन OH के फॉर्म में जाना पसंद करते हैं ना जी, तो पहले वो पहुंचा दीजिए, देख लीजिए। अब आपके ऑक्सीजन कितने यूज हो गए, छह, तो एक बच गया, उसको डाल दीजिए बीच में, कनेक्शन बन जाएगा। तो this is the, uh, structure of pyrophosphoric acid. अब जो पूछ रहा है बना लेना। Number of P double bond O कितने हैं, एक दो, दो तो पी डबल बॉन्ड ओ होंगे। पी ओ एच बॉन्ड कितने हैं, एक दो तीन चार। Number of P O P bonds कितने हैं, एक। ये रहा answer, answer this is true. Table में ए सही आएगा, ठीक है, एक बार देख लीजिए। अगला देखते हैं, on heating lead nitrate gives a brown gas. अभी बताया था लेड नाइट्रेट को हम हीट करते हैं, लेड नाइट्रेट को जब हम हीट करते हैं तो हमें मिलती है NO2 gas जो कि ब्राउन कलर का है। तो हमें पता चला चलो भैया ये ए है। आगे देखते हैं, on cooling changes to a colourless. हाँ ये देखिए जब हम इसको कूल करते हैं, ठंडा करते हैं, तो एक्चुअली क्या होता है, इसका टू टाइम इकट्ठा होता है और नाइट्रोजन के ऊपर जो ये आपका ऑड इलेक्ट्रॉन था वो आपस में बॉन्ड बना लेते हैं।
वो आपस में बॉन्ड बना लेते हैं और वो एक दूसरा oxide that is N two O four बन जाता है। तो यहाँ का इलेक्ट्रॉन यहाँ का इलेक्ट्रॉन आपस में गठबंधन कर जाता है और ये हमें क्या देता है मेरे भाई, एन टू ओ फोर देता है, ठीक है। और ये N two O four colourless रहता है। क्यों कलरलेस रहता है? क्योंकि ये जो ऑड इलेक्ट्रॉन है ये चला गया बॉन्ड बनाने, ऑड इलेक्ट्रॉन की वजह से ही कलर आता है ब्राउन कलर किसका, एन ओ टू का। अच्छा जी, चलिए कलरलेस हो गया। अगला देखिए, अच्छा कलरलेस लिक्विड या सॉलिड, वो डिपेंड करता है कि आप टेम्परेचर कितना रखते हो, तो इसलिए इन्होंने लिक्विड स्लैश सॉलिड लिख दिया है, है ना। बहुत ज़्यादा ठंडा कर दिया तो सॉलिड और कम ठंडा किया तो लिक्विड, ऐसा रहता है। क्लियर है। अब ये कह रहे हैं कि B on heating, this is B, this is B on heating with NO. अब इसकी रिएक्शन में अगर एनओ के साथ कराऊं, अरे बहुत बेसिक बुद्धि लगानी, सोचना। यहां पर एन टू ओ फोर में जो नाइट्रोजन है उस पर प्लस फोर ऑक्सीडेशन स्टेट है, कितना बेसिक है। एनओ में देखना, एनओ में प्लस टू है। अब यार दो ऑक्साइड है तुम्हारे पास, एक पे प्लस फोर एक में प्लस टू, दोनों को मिला करके हीट कर दो तो क्या बनेगा? अरे बोलो यार क्या बनेगा? एक ऐसा नाइट्रोजन का ऑक्साइड जहां पे क्या होगा भैया, प्लस थ्री होगा, है ना, बीच का एक ऑक्सीडेशन स्टेट आ जाएगा, that is ये, है ना। अरे अब तो बोल दो मेरे भाई, ये दोनों के मिलने से ये बन जाएगा, जो कि कैसा होता है, ब्लू कलर का, ऐसा इन्होंने मेंशन किया भी होगा। आ, हाँ, ब्लू सॉलिड, देखिए changes to blue solid C, this is blue colour का, ये सी कैसा होता है, ब्लू कलर का होता है। आसान था। हम्म, आइए देखते हैं, the oxidation state of nitrogen in solid C, तो यहाँ पर प्लस थ्री आएगा, दैट इज प्लस थ्री। कितना आसान है भाई। अरे भैया प्लस फोर और प्लस टू वाले को मिलाओगे, हीट करोगे तो बीच का एक ऑक्सीडेशन स्टेट ना आएगा, दैट इज प्लस थ्री। आइए अगला देखते हैं, reaction of ammonia with excess of N two gives. देखो क्वेश्चन चाहे जो पूछा गया, मैं इससे रिलेटेड थोड़ा सा ज्ञान दूंगा, फिर अपने मूल प्रश्न पर मैं वापस आऊंगा। एन एच थ्री की रिएक्शन अगर मैं क्लोरीन के साथ कराऊं, सोचते रहेंगे तो थोड़ा सा आनंद आपको आता रहेगा, समझिएगा। जो क्लोरीन है, आपने पढ़ा होगा कि एक ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है। अगर नहीं पढ़ा है तो मैं दोबारा आपको प्रेरित करूंगा कि आपको पढ़ाया गया जो इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री का कंप्लीट रिएक्शन है उस वीडियो को देख लीजिए, आपकी इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री की समस्या जड़ से समाप्त हो जाएगी। ठीक है जी, आइए यहाँ पर देखिए, ये ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, इसका काम क्या है भाई? इसका काम है कि नाइट्रोजन के माइनस थ्री को उठाए और वो एन टू में उसको कन्वर्ट कर दे, एन टू में वो कन्वर्ट कर दे। इतनी बात समझ में आ गई। और समझे, अगर नाइट्रोजन एन टू में चला गया तो यहाँ का हाइड्रोजन एच प्लस और यहाँ का जो सी एल, देखिए एक बात समझना, सी एल टू अगर एक ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है तो दूसरे को तो ऑक्सीडाइज करेगा, खुद को रिड्यूस करेगा, और सी एल टू अगर खुद को रिड्यूस करेगा तो वो सी एल नेगेटिव ही बनाएगा। तो क्लोरीन खुद का रिडक्शन करके सी एल नेगेटिव बनाता है और इसको ऑक्सीडाइज करके वो एन टू बनाता है, ये सर्वसत्य है। और ये जो हाइड्रोजन है वो क्लोरीन के साथ मिल करके क्या बना देंगे, एच सी एल। इसमें किसी को कोई शक तो नहीं है, इसमें किसी को कोई शक तो नहीं है, तो N two plus H C L बन जाएगा।
कृपया ध्यान दें, क्या बताया मैंने, N2 plus HCl बन जाएगा। अब पहले ना ये बेसिक बुद्धि, ये बेसिक बुद्धि का काम है, है ना। नॉर्मली हमें पता होना चाहिए कि N2 जब Cl2 के साथ रिएक्शन करेगा तो ये चीज पहले जाने की बनता है। इतनी बात देखो खोपड़ी में गई क्या, आ, बाद में एक्सेस एक्सेस चेक करेंगे, पहले देखो ये खोपड़ी में सीधा लैंड हुआ क्या, नहीं हुआ तो बाकी चर्चा करनी पड़ेगी, है ना। आइए अब अगला देख लेते हैं, आइए अब अगला देखते हैं, समझना ध्यान से। अगर पहले ये समझ में आ गया, अच्छा ये पहले एक बेसिक रिएक्शन है, अब एक्सेस वाला खेल खेलते हैं, अब एक्सेस का खेल खेलते हैं। हमें अगर बताया गया कि हमने NH3 को एक्सेस में ले लिया है, अगर हम NH3 को एक्सेस में ले लिया, इन्होंने किसको लिया है, इन्होंने क्लोरीन को लिया, थोड़ी देर बाद देखते हैं। NH3 अभी एक्सेस में है, Cl2 लिया, तो आपको एक बात तो कंफर्म है ना कि भैया N2 तो बनेगा बनेगा और साथ साथ HCl बनेगा। सोचना है कि एक्सेस से क्या फर्क आता है, फर्क समझना है। देखो N2 यहां पर देखो N2 बनेगा, Cl2 इनका ऑक्सीडाइजिंग, अ, इसको ऑक्सीडाइज करके N2 बना देगा और HCl बना देगा। अब समझो, जब आपने, कृपया ध्यान दें, NH3 को एक्सेस में लिया, क्लोरीन तो ज्यादा नहीं लिया ना भाई, तो क्लोरीन ने तो भैया क्लोरीन ने तो इसको ऑक्सीडाइज करके खुद को खर्च करा लिया। अब आपके पास क्लोरीन नहीं बचा है, अब आपके पास क्लोरीन नहीं बचा, क्या बचा? अरे बोलना भाई क्या बचा? NH3 बचा, क्योंकि NH3 ही एक्सेस में था। इसका मतलब है कि अब इनकी मुलाकात जो प्रोडक्ट है उनकी मुलाकात NH3 के साथ होगी, उनकी मुलाकात NH3 के साथ होगी क्योंकि NH3 ही एक्सेस में था। अरे ये काम करने में नालायकों क्लोरीन खत्म हो गया, लिमिटिंग रिएजेंट है। आ, अब यहां पर NH3, अब NH3 reaction किससे करेगा? NH3 N2 से रिएक्शन करेगा। अरे N2 नालायक है भाई, किसी रिएक्शन नहीं करता, अलग घूमता है चौड़ में वो, है ना। तो समझो बात को, N2 एक इनर्ट एटमॉस्फेयर देने के काम आता है, तो N2 हो गया अलग, इनका कोई काम नहीं। ये रहे एसिड, ये रहे बेस, आपस में इनका गठबंधन, और इन्होंने कहा मैंने बनाया NH4Cl। अरे अगर तुम्हें रटना पड़ रहा है तो विश्वास मानो आप सही तरीके से इनऑर्गेनिक नहीं पढ़ रहे हो। क्लियर है ये? ठीक है जी, मुझे लगता है आनंद आया होगा। अगला देखते हैं, क्योंकि मैंने बच्चों को देखा रट्टा मारते हैं, सर अगर क्लोरीन ज्यादा रहा ना तो हम उधर क्लोरीन ज्यादा बना देंगे प्रोडक्ट में। अरे बना लेना नालायकों, लेकिन ये कौन सीखेगा। चलो अगला देखते हैं। अगर मैंने NH3 कम ले लिया लेकिन मैंने भर भर के क्लोरीन ले लिया, अब बड़ी दिक्कत है यार। अब की बार हमने क्लोरीन एक्सेस में ले लिया, तो पहली बात तो ये, पहली बात तो ये, वो गाना नहीं मत बोलना यहाँ पे, ठीक है जी। यहाँ पे क्या होगा, N2 and HCl, पहले आप ये बना लिया करिए, तो जैसे ये बेसिक सा प्रोडक्ट जो आपका है वो बन जाए, उसके बाद आप एक्सेस वाला दिमाग लगाइए, ये जो बना है उसकी रिएक्शन हम Cl2 के साथ कराएंगे। अब यार Cl2 HCl के साथ तो रिएक्शन नहीं कर रहा ना, तो HCl तो HCl के फॉर्म में रहेगा, लेकिन जो N2 है वो Cl2 के साथ मिलकर के रिएक्शन कर जाएगा और यहां पर NCl3 बनेगा। अरे नाइट्रोजन कितना क्लोरीन जोड़ सकता है, तीन, अरे NH3 की तरह NCl3, ठीक है। तो यहां पर NCl3 बनेगा और साथ में क्या बनेगा, HCl।
किसी को कोई शक है तो जरूर बताइए। लॉजिकल है, सीखने के तरीके होते हैं, समझ रहे हो ना बात को। रट्टा मार मार के अगर सरदर्द से बचना है, दोबारा बोल रहा हूं मैं, बार बार इसलिए बोल रहा हूं, ऐसा नहीं कि मुझे उस वीडियो पे व्यूज चाहिए, कुछ नहीं मिलता मुझे व्यूज से, जानते हैं जिनको जानना है। कुल मिला के प्रश्न ये है कि आपको क्या फायदा हुआ हमारे पढ़ाने से, ठीक है। आपको फायदा हुआ, आपको अगर मान लो मैं कभी मिलता हूं तो आप ये बताते हो ना कि अरे आपने ये चीज़ पढ़ाई थी, इसमें मुझे मज़ा आया था और मेरा सिलेक्शन हुआ है, तो वो चीज़ मुझे बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा खुशी देती है। तो वो चाहिए भाई, तो वो काम जरूर करें कृपया, है ना। आइए देखते हैं, आ, इन्होंने पूछा था, अच्छा जवाब ढूंढ लेना, जवाब आपको बता दिया गया, एक लाइन हम एक्स्ट्रा बढ़ के हर बार जरूर बता रहे हैं आपको ताकि खोपड़ी आपकी खुल पाए। आगे देखते हैं, reaction of an inorganic sulphide, कोई इनऑर्गेनिक सल्फाइड है एक्स, सल्फाइड का मतलब क्या होता है, S O three two negative, this is sulphide. Inorganic sulphide X, X है हमारे पास जहां पे सल्फाइड है, ठीक है, with dilute H two S O four, dilute H two S O four भैया एसिड का काम करता है, एच प्लस देने का काम करता है, चलो दी दे दिया होगा। तो यहां पर अगर सल्फाइट रहा होगा तो S O three two negative रहा होगा, S O three two negative को अगर आपने एच प्लस दिया तो ये बन जाएगा एच टू एस ओ थ्री, और आपको पता है H two S O three जो होता है वो स्टेबल नहीं है, वो टूट जाएगा H two O plus S O two में, तो यहाँ पर S O two as a gas मिल जाता है, समझना भैया, S O two as a gas बन जाता है। कह रहा है जनरेट्स कंपाउंड वाई, वाई फिर लिखा है रिएक्शन ऑफ वाई विद, अच्छा अच्छा ये यहां तक नहीं बढ़े, देखिए ये समझने का तरीका है क्योंकि ये कह रहे हैं सिर्फ वाई बना, तो इसका मतलब दो कंपाउंड्स नहीं बने सिर्फ एक, तो यहीं तक रुकना पड़ेगा, तो मामला यहीं तक रुकना पड़ेगा क्योंकि दो प्रोडक्ट नहीं बोला है। अगर वो दो प्रोडक्ट बोल देते तो आप तोड़ दीजिएगा, मैं आपको एकदम क्लियर कह रहा हूं, है ना, यही सब होता है। तो वाई बन गया ये, तो ये है भैया Y, this is Y, clear है। Y on reaction with NaOH, अब इसकी रिएक्शन ऑफ NaOH से के साथ करोगे तो यार कितना आसान है, एसिड बेस की reaction that is Na2SO3, Na2SO3 है ना, गिव्स एक्स, ओ यही कह रहे हैं एक्स है निश्चित रूप से, इसका मतलब एक्स क्या है Na2SO3। अच्छा फिर लिखा further the reaction of X, further the reaction of X and Y, X and Y, further the reaction of X, एक मिनट रुकेंगे, एक्स हमने, एक्स से हमने शुरुआत करी थी ना, हाँ ठीक है, X and Y and water affords compound Y, मतलब बनाते हैं, तो लिख लेते हैं H two S O three plus N A two S O three plus, इसके साथ इन्होंने वाटर मिलाया। वैसे आपको बताऊं, समझ गए क्या बताना पड़ेगा, समझ गए या बताना पड़ेगा। वैसे इन्होंने जवाब के तौर पर सिर्फ वाई और एक्स ही पूछा है, तो जवाब तो हमें मिल चुका है, लेकिन मैं चाहता हूं ये भी समझ जाएं। एक्चुअली ना ये देखिए जो एच टू एस ओ थ्री है, जो एच टू एस ओ थ्री है, एक बार रुक जाइए मेरे को देखने देना ये कि इन्होंने एक्स और वाई मिला है, मैं ये देख रहा हूँ कोई गलत तो नहीं कर रहा हूँ, हाँ ठीक है, सही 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 है। अब ये ना सिर्फ एसिड का काम करेगा। अब आप एक बात बताइए, याद करिए, याद करिए, हमने अगर सल्फाइट लिया है, हमने अगर सोडियम सल्फाइट लिया, वाटर लिया, H plus उसके अंदर डाल दिया, है ना, यहां से आप समझे SO2 gas पास कर दिया, ये एक तरीके का क्या है, SO2 gas पास करने बराबर ही है।
सर ये क्या बढ़ा रहे हो, ये सब तो नहीं समझ में आता मुझे। अबे भाई नालायक हूँ, अरे ऐसे समझ लो यार कि ये एसिड का काम करेगा तो H plus देगा, H plus देगा तो ये क्या बना देगा, N A H S O three, N A H S O three, है ना। जैसे N A two S O three था तो यहां से ये एसिड है, H plus देगा, H plus देगा तो ये जो सल्फाइट होता है वो एक H plus लेकर के क्या बन जाएगा, H S O three negative, bisulphite हो जाएगा, ठीक है जी। तो वो बाईसल्फाइट ये बन जाएगा, सोडियम बाईसल्फाइट, क्लियर है। बाईसल्फेट नहीं रे भाई, सल्फाइट, क्योंकि एस ओ थ्री लिखा है। हालांकि इनकी जरूरत तो हमें नहीं थी फिलहाल तक। आइए देखते हैं अगला क्या है। Uh, generates compound Y, reaction of Y with N A O H. हम्म, इन्होंने तो यही नहीं लिखा। अच्छा ये देखो इनका झंझट, इन्होंने एक तो ना Y लिख रखा है, या तो दो कंपाउंड बताते, तो इसका मतलब भैया मैंने बोला था ना, मैंने बोला था ना कि SO2 हो सकता है, SO2 slash water, actually SO2 slash water Y है। अब इसमें से इन्होंने SO2 चुना है, तो चलिए SO2 ले लेते हैं। तो Y is SO2, तो पहले SO2 होगा क्योंकि उन्होंने Y पहले पूछा, बाद में X, X क्या है, N A two S O three, N A T S O three, ये रहा, ये, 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 ये रहा, ये यहाँ का जवाब हो जाएगा। ठीक, आगे बढ़ जाते हैं, अगला क्वेश्चन कर लेते हैं। आसान था, मैंने ज़्यादा ही उसको खिचड़ी कर दिया आपके लिए, ठीक है। The reaction of NO with N two O four at this, देखो ये कितना बढ़िया टेम्परेचर बताया। इस टेम्परेचर का मतलब कूलिंग ही तो होता है, ठंडा करना तो होता है मेरे भाई, बस खत्म हो गया, जवाब आ चुका होगा आपके दिमाग में। अरे सर नाइट्रोजन के यहाँ पर देखिए प्लस टू है और अगला जिससे मिलवाने जा रहे हो एन टू ओ फोर, वहां नाइट्रोजन पर प्लस फोर है, इन दोनों के मेल मिलाप से कौन बनता है, एन टू ओ थ्री का ब्लू कलर का सॉलिड बनता है, ब्लू कलर का सॉलिड बनता है, that is ये। क्लियर। अगला देखते हैं, अगला क्या है, the correct statement with respect to dinitrogen is, dinitrogen से रिलेटेड कुछ करेक्ट स्टेटमेंट ढूंढने हैं। Liquid nitrogen is not use, दे देखो not use नहीं, अगर मैं इसको छुपा दूं नॉट, तो यस ये क्रायो सर्जरी में यूज किया जाता है। क्रायो सर्जरी का मतलब ऐसी सर्जरी जिसके लिए टेम्परेचर को बहुत कम रखना पड़ता है, तो उसको बोलते हैं क्रायो सर्जरी। क्लियर है, उसके लिए एन टू काम आता है। रीजन क्या है कि लिक्विड नाइट्रोजन बहुत एक ठंडा होता है। हमने बहुत सारे रिएक्शन परफॉर्म की हैं और हमारे आई I T Delhi में एक इवेंट होता है जिसमें स्कूल्स के बच्चे आते हैं, उसमें हमने एन टू के कई सारे जादू भी दिखाए हुए हैं। कभी कहिएगा तो मैं उस पर भी एक वीडियो बनाऊंगा, है ना। कुछ कुछ हमारे पास फोटोज़ भी है वहाँ की। हम लोग क्या करते थे, जैसे अब थोड़ा सा बता देता हूँ, जैसे गुलाब है तो बच्चे होते थे, तो बच्चों के लिए अपन थोड़ा सा अच्छा प्रेजेंटेबल चीज़ रहता है कि गुलाब दे देते थे बच्चे को। तो हम क्या करते थे, गुलाब को नाइट्रोजन में डालते थे तो ठंडा हो जाता था, थोड़ी देर बाद निकाल के बाहर रखते थे तो वो जो पंखुड़ियाँ होती है ना वो टूटती नहीं है, उसको मारोगे तब भी नहीं टूटता क्योंकि बहुत ही सख्त हो जाता है, बहुत ही लोअर टेम्परेचर से निकल के आता है। हाँ, लेकिन वही थोड़ी देर बच्चे के हाथ में रह जाए ना, तो क्योंकि इन्वायरमेंट में टेम्परेचर 25 डिग्री है तो वो क्या करता है, इक्विलिब्रियम में लाकर फिर नॉर्मल कर देता है, लेकिन तुरंत वो नहीं टूटा करता है। बच्चों के लिए सब फन पार्ट रहता है। तो वो ये है कि किसी तरह के बच्चे का इंटरेस्ट डेवलप करें साइंस में, ठीक है।
आइए अगला देखते हैं, फिर हम बता देते हैं ये जादू वादू नहीं है भाई, ये देखो लिक्विड नाइट्रोजन है, इसका क्या है, इसका भैया जी टेम्परेचर ही कम होगा, तो निश्चित रूप से ऐसा ही बिहेव इनके भी एटम्स करने लग जाएंगे जो कि गुलाब के अंदर हैं। आइए अगला देखते हैं, ऐसे बहुत सारी चीजें। Liquid dinitrogen is not used, कहानी गड़बड़ कर दी इन्होंने नॉट लिख करके। N two is paramagnetic nature, फालतू बात कर रही है, ठीक है। ये it can combine with N two कैसा होता है, डायामैग्नेटिक एमओटी के हिसाब से। It can combine with di oxygen at 25 degree Celsius, कितनी फालतू बात है, सोच के देखो। रूम टेम्परेचर पर अगर डाई अगर डाई ऑक्सीजन के साथ रिएक्शन करने लग गए तो पूरा बर्बाद हो जाएगा सृष्टि हमारा भैया, ये जो एटमॉस्फेयर है पूरा खत्म, क्योंकि ये दोनों रिएक्शन कर जाएंगे। यही तो गैस में है, है कौन, यही दो लोग हैं, हमें ऑक्सीजन सूंघने को नहीं मिलेगा अगर ये रिएक्शन करने पे आ गया तो। क्यों? क्योंकि ये भाई साहब 78% है, 20% को तो खा ही जाएगा, तो हमें नहीं मिल रहा फिर ऑक्सीजन अगर ये, ये रिएक्शन हो गई तो। समझ गए ना बात को, खतरा देख लो। इट कैन बी, एक ही हो सकता है, it can be used as an inert dilute. Diluent का मतलब क्या है कि डाइल्यूट करने के काम में आता है फॉर रिएक्टिव केमिकल। बहुत सारे रिएक्टिव केमिकल्स को अगर हमें डाइल्यूट करना है तो वहां पर हम N2 डाल सकते हैं, क्योंकि N2 एक इनर्ट, इनर्ट बिहेवियर शो करता है, बहुत ज़्यादा लोगों से रिएक्शन नहीं करता, बहुत ही रिएक्टिव चीज़ों के साथ रिएक्शन करता है। आइए देखते हैं, थोड़ा हाई टेम्परेचर पे भी करता है। NaOH with Cl2 reaction के साथ देखिए, hot and consent, hot and concentrated में क्या मिलता है सर, NaClO3 मिलता है और साथ में भैया NaCl मिलता है। ये बहुत ही फेमस रिएक्शन है, कई बार पूछी जाएंगी, है ना। हॉट एंड कंसंट्रेटेड के केस में क्या करना, क्लोरीन के ऊपर भैया यहाँ पे प्लस फाइव रहेगा, ठीक है। अच्छा, CaOH twice, cold and dilute लिखा है तो कोल्ड एंड डाइल्यूट में तो OCl बनेगा ना, OCl नेगेटिव बनता है, तो आप क्या लिखोगे, CaOCl twice, CaOCl twice ये बनता है। यह है कौन, ब्लीचिंग पाउडर, है ना। तो ये हमने बनाया ब्लीचिंग पाउडर, बॉइलिंग पॉइंट मत समझना, ये है ब्लीचिंग पाउडर, ठीक है। कोल्ड एंड डाइल्यूट में तो ये बनता है ब्लीचिंग पाउडर। तो बस इन्होंने ए एंड बी रेस्पेक्टिवली पूछा था, तो इसका मतलब NaClO3 and this, ये रहा जवाब। ये तो आसान था भाई। अगला देख लेते हैं, the number of SO bond in this and SS bond in rhombic sulphur are. देख लेते हैं भाई ये क्या है। अच्छा, यहां पर लिखा है S two O eight, S two O eight का स्ट्रक्चर अभी थोड़ी देर पहले हमने इसी के रिलेटेड एसिड पढ़ा था, मार्शल्स एसिड का स्ट्रक्चर पढ़ा था ना ये। अब हमें इसी का एनायन बनाना है, तो एनायन में क्या होगा देख लीजिए, आठ ऑक्सीजन है, दो नेगेटिव चार्ज है, दो नेगेटिव चार्ज है तो हमें इसका मतलब क्या है, दो ऑक्सीजन पर नेगेटिव चार्ज लगाने पड़ेंगे। तो देख लीजिए एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, तो ये टोटल आठ ऑक्सीजन हो जाएंगे, दो नेगेटिव चार्ज। यहाँ पे कह रहे हैं number of S O bond, sulphur oxygen bond कितने हैं, तो देख लेते हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, अरे एक सल्फर किनारे चार, तो टोटल आठ। तो ये जवाब तो यहाँ से मिल गया भैया जी कि सल्फर ऑक्सीजन बॉन्ड जो है टोटल आठ होते हैं, ठीक है। Number of S S bond in rhombic sulphur, आपको पता है ना रोम्बिक सल्फर एस एट के फॉर्म में रहता है।
है ना, एस एट के फॉर्म में रहता है। क्लियर है? तो एस एट के फॉर्म में तो क्या हो जाएगा, एट एंड एट, जब आप एट एंड एट, अरे बना ले जाओगे ना, रोम्बिक सल्फर तो बनाना आता है ना, क्राउन शेप्ड होता है। अब आठ सल्फर है तो आठ बार बॉन्ड तो बनाने वाले हैं वो, है ना, एक दूसरे को इस तरीके से कनेक्ट करेंगे, लास्ट में लाके जोड़ देंगे, ठीक। तो एट एंड एट इसका जवाब आ जाएगा। क्लियर है मामला? बोलो भैया, मामला एकदम सुपर डुपर वाला क्लियर है ना? यस। तो रोम्बिक सल्फर में एस एट होता है तो वहां पर आठ आएंगे। आइए अगला देखते हैं। Given the following reaction sequence, this A and B are respectively. अच्छा, ए की रिएक्शन आप N2 के साथ करा रहे हो और नाइट्राइड मिल रहा है, ये सोडियम के साथ तो पॉसिबल ही नहीं है, मैग्नीशियम ये रिएक्शन करता है। ये लो भैया क्लियर हो गया। मैग्नीशियम या लिथियम ये रिएक्शन कर सकते थे, बट यहाँ पे मैग्नीशियम है तो निश्चित रूप से आप मैग्नीशियम बोलेंगे। देखिए सोडियम और या उसके कोई भी नीचे की बात करें, लिथियम के नीचे का कोई भी मेटल N2 से रिएक्शन नहीं करता, सिर्फ लिथियम और मैग्नीशियम करता है। वो भी लिथियम इसलिए कर लेता है क्योंकि उसकी रिश्तेदारी चलती है ना, डायगोनल रिलेशनशिप चलता है मैग्नीशियम के साथ। अब तो उतना मानना पड़ेगा भाई, रिश्ते ऐसे चलते नहीं है, बगावत शो करनी पड़ती है थोड़ी सी। तो यहाँ लिथियम नाइट्राइड अगर मैं बी की बात करूँ तो बी क्या रहा होगा, magnesium nitride. This is magnesium के केस में क्या होगा, टू प्लस, तो टू यहाँ लिखिए, नाइट्रोजन पे थ्री तो यहाँ पे लिख दीजिए, है ना। नाइट्राइड ये बन जाएगा, वाटर डाला एन एस थ्री बनेगा, N S three copper blue colour देगा, एकदम सही है। यहाँ पर बताइए, ये पेपर में आ सकता है कि जो आपका एन एस थ्री है वो कॉपर सल्फेट में जाने के बाद ब्लू कलर क्यों देता है, तो आप कहेंगे कि एक कंपाउंड बनता है, वो कैसा है, कोऑर्डिनेशन कंपाउंड है, C U N S three, C U N S three four time, और यहाँ पर बनता है टू प्लस। तो अगर वो कॉम्प्लेक्स इस तरीके से बनाएगा तो कलर्ड तो होते ही हैं, है ना। डी ब्लॉक के मेटल्स अगर इस तरीके से कॉम्प्लेक्सेस बना रहे हैं तो निश्चित रूप से वो कलर्ड होंगे। थोड़ा सा इज्जत से लिखना पड़ेगा जी इनको, N S three four time, ठीक है, ये डी ब्लू कलर का होता है, ठीक। तो जवाब मिल जाएगा। अगला देखते हैं, पी फोर की रिएक्शन हम एन ए ओ एच के साथ करा रहे हैं तो पी एस थ्री बनता है, और ए क्या बनता है, एकदम याद रहता है जुबान पे, N H two P O two, क्या बोलते हैं, सोडियम हाइपोफॉस्फाइट। यहां पर पी फोर किसमें है, जीरो ऑक्सीडेशन स्टेट में, इसका डिसप्रपोर्शनेशन होता है, वो माइनस थ्री और प्लस वन में कन्वर्ट हो जाता है ना, minus three and plus one में कन्वर्ट हो जाता है। अब इसकी रिएक्शन अगर आप एच सी एल के साथ कराओगे, कितनी बेसिक सी बात है यार, एच सी एल के साथ कराओगे Na प्लस जाएगा यहाँ पर एन ए सी एल के फॉर्म में निकल करके बाहर, और वहां पर बनेगा H three P O two, है ना। इसकी बेसिसिटी पूछा है, इसका स्ट्रक्चर बना दो, हर बार इतना बनाओ फिर रुक जाओ, इतना बनाओ फिर रुक जाओ, है ना। तो बताइए ऑक्सीजन सारे यूज कर दिए, दो हाइड्रोजन बच रहे हैं तो दो हाइड्रोजन यहाँ पर लगा दीजिए, ठीक है। बेसिसिटी कितनी है, एक ही हाइड्रोजन है जो ऑक्सीजन से जुड़ा है, तो बेसिसिटी इसकी वन होगी। क्लियर है। Which of the following can Can not act as both oxidising and reducing agent, वो ही नहीं कर पाएगा जो हाईएस्ट ऑक्सीडेशन स्टेट पे बैठा होगा। जो देखो यार इसका तो हम बहुत सारी रिएक्शन पढ़ते हैं, as a oxidising agent, as a reducing agent, है ना, क्योंकि यहाँ पर जो ऑक्सीजन है वो माइनस वन में है, माइनस वन वाला अभी जीरो में भी जा सकता है, ऑक्सीजन का जीरो वाला भी पॉसिबल है ना, ओ टू है ना, और एच टू ओ भी पॉसिबल है, तो एच टू ओ में जाएगा तो कितना हो जाएगा बोलो, अगर जीरो की बात करें तो वो ओ टू में जा सकता है, H two O minus two. तो देखिए इसका रिडक्शन भी पॉसिबल है, इसका ऑक्सीडेशन भी पॉसिबल, मींस that ये ऑक्सीडाइजिंग रिड्यूसिंग दोनों तरह काम करेंगे। लेकिन यहाँ देखो फॉस्फोरस पे प्लस फाइव, अब यार ये प्लस फाइव वाला और ज़्यादा प्लस सेवन प्लस सिक्स थोड़ी ना बना पाएगा क्योंकि हाईएस्ट पे बैठा हुआ है, तो ये सिर्फ रिड्यूस हो सकता है, है ना। कुल मिला के तो यही जवाब हो जाएगा आपका, कुल मिला के यही जवाब हो जाएगा, कैन नॉट एक्ट एज, ठीक है। बाकी लोगों के साथ ये है कि देखो नाइट्रोजन प्लस थ्री में है तो ये ऑक्सीडाइज होकर प्लस फाइव भी हो जाएगा, रिड्यूस होता है, एनओ बन जाता है। याद आ रहा है कुछ किसी को याद आ रहा है कि जब हम हीट करते हैं तो क्या बनता है? याद करिए, थोड़ा प्रोडक्ट आपको याद करवा देता हूँ, H N O three and N O बनता है। तो वहाँ यहाँ एच एन ओ थ्री में क्या प्लस फाइव, यहाँ पे देखिए प्लस टू, तो जो हमारा यहाँ पे प्लस थ्री है वो ऑक्सीडाइज होकर के प्लस फाइव बना, इक एसिड अपने रिस्पेक्टिव इक एसिड में जाता है जब हम ऐसे एसिड को हीट करते हैं तो। सेम कहानी यहाँ सल्फर पे प्लस फोर है, हीट कर दोगे प्लस सिक्स में चला जाता है, ठीक है जी। तो यहाँ पर ऑक्सीडाइजिंग रिड्यूसिंग दोनों बन सकते हैं, बट यहाँ पे नहीं बनेगा क्योंकि वो हाईएस्ट पे बैठा, तो सिर्फ इनका ऑक्सीडेशन, सिर्फ इनका रिडक्शन पॉसिबल है, ऑक्सीडेशन तो पॉसिबल है ही नहीं किसी भी कीमत पर। अगला देखते हैं, ये क्या है भैया, average bond energies decreasing in order. अच्छा बॉन्ड एनर्जी कहाँ पे होगा? अरे क्लोरीन फ्लोरीन का बॉन्ड अच्छा है तो ये बॉन्ड एनर्जी इसकी अच्छी होगी, इसको तोड़ना कठिन है, है ना। जैसे जैसे आप इनके साइज को बढ़ाते जाएंगे तो भैया जी बॉन्ड लेंथ बढ़ती जाएगी, अगर बॉन्ड लेंथ बढ़ती गई तोड़ना आसान होगा, तो बॉन्ड एनर्जी भी क्या होगी, घटती जा रही है, ठीक है जी। पहला देख लीजिए यही रहेगा, इसमें कोई शक नहीं है। अगला देखिए, अगला क्या है, in the following reactions products A and B respectively are. अभी तो पढ़ाया था भाई, एकदम सेम चीज आ गई क्या? देखो यहाँ पे ड्राई, तो वैसे तो यहाँ पर क्या बनता है, ये जो बी बनता है वो है कौन, ब्लीचिंग पाउडर, पाउडर के रूप में मिलेगा, ठीक है। यहाँ पर N A C L O three and this अभी पढ़ाया था तो कोई खास जरूरत तो अभी है नहीं और बताने की। ये देखते हैं क्या है, the reaction in which the hybridisation of the underlined atom is affected. अच्छा यहाँ पे देखो अंडरलाइन कुछ हुआ नहीं है, चलो कोई नहीं देख लेते हैं। अब इनका अंडरलाइन वाला कहाँ, चलो मान लो मैं एक हिंट दे दे रहा हूँ, चलो यहाँ पर अंडरलाइन होगा, यहाँ पे अंडरलाइन हो सकता है, यहाँ पर अंडरलाइन हो सकता है, ठीक है, और यहाँ पर अंडरलाइन हो सकता है, ठीक है। आइए देखते हैं, ये जब डिस्प्रपोर्शनेशन कराएगा तो H three P O two, हमें क्या देखना, हाइब्रिडाइजेशन, तो H three P O two किस में जाता है, H three P O four में जाएगा, तो यहाँ पर भी एस पी थ्री ही रहेगा, मतलब कि सेम ही ऑक्सीडेशन स्टेट यहाँ पर मिलने वाली, सेम हाइब्रिडाइजेशन की स्टेट मिलने वाली है। यहाँ पर अगर रिएक्शन भी हो गई तो यहाँ पर क्या हो जाएगा भैया, H two S O four and N A C L, H two S O four and N A C L आपस में रिएक्शन करके ये एच सी एल बना देंगे, एस सी एल बना देंगे। और यहाँ पर सल्फर का तो ऑक्सीडेशन स्टेट अभी भी नहीं बदलेगा क्योंकि सोडियम का सल्फेट हो जाएगा, दैट्स इट, सोडियम सल्फेट हो जाएगा। क्लियर मामला? ये देखो ये बनेगा ना, तो यहाँ का सल्फर अभी भी उसी हाइब्रिडाइजेशन में है जो यहाँ पर भी है, S P three, S P three कुछ नहीं बदला। एच प्लस के साथ कर दोगे तो यहाँ पर, यहाँ पर देखो जो नाइट्रोजन है वहाँ पर लोन पेयर भी है, तो यहाँ नाइट्रोजन पर अभी आप बोलोगे तो एस पी थ्री हाइब्रिडाइजेशन भी है, प्लस अगर ले भी ले तो यहाँ पर क्या होगा, N H four plus, N H four plus में क्या होगा, चार बॉन्ड बनेगा, चार बॉन्ड बनेगा तब भी ये एस पी थ्री होगा, यहाँ भी नहीं बदला। जवाब के तौर पर निश्चित रूप से यहाँ सही है, रीजन बता देता हूँ। एक्स आई एफ फोर है, सामने कौन है, S B F six, S B F five. जब कभी भी p block का कोई भी फ्लोराइड होता है तो वो क्या करता है, जेनॉन के फ्लोराइड से अपनी तरफ एफ नेगेटिव खींचता है। ये भाई साहब इससे एफ नेगेटिव खींचते हैं। जब कब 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 कब, जब इसके सामने कौन प्रेजेंट हो, अरे बोलना भाई, इसके सामने कौन प्रेजेंट हो, p block का कोई फ्लोराइड प्रेजेंट हो, तो एफ नेगेटिव इनके पास जाएगा तो एस बी एफ फाइव से ये S B F six negative बन जाएंगे, और क्योंकि इन्होंने फ्लोरीन दे दिया तो यहां पर एक्स आई एफ थ्री बनेगा, क्या एक्स आई एफ थ्री, लेकिन इन्होंने नेगेटिव चार्ज अपने अंदर से निकाला तो इसलिए पॉजिटिव बनेगा। तो ओवरऑल प्रोडक्ट ये है। तो यहाँ पर पांच ही बॉन्ड है लेकिन यहाँ पर छह बॉन्ड है, तो निश्चित रूप से यहाँ से यहाँ जाने पर हाइब्रिडाइजेशन चेंज होगा। यहाँ पर एस पी थ्री डी है, यहाँ पर S P three D two है हाइब्रिडाइजेशन में। एक चीज और सुन लीजिए, यहीं पर दोहरा लीजिए कि अगर एक्स आई एफ सिक्स लिखा है और सामने यहाँ पर लिखा एन ए एफ, मतलब कि एस ब्लॉक का कोई फ्लोराइड है, तो एस ब्लॉक के फ्लोराइड का नेचर ऐसा है कि ये N A plus and F negative बनाते हैं, तो ये एफ नेगेटिव इधर डोनेट होता है, ठीक है। तो अब की बार जेनॉन का फ्लोराइड एफ नेगेटिव लेगा, यहां पर जेनॉन का फ्लोराइड दे रहा है, डोनर का काम कर रहा है, तो जब सामने p block वाला है तो उसको देना है, जब एस ब्लॉक वाला तो वो खुद देता है। समझ गए ना बात को। एफ नेगेटिव यहां पर आएगा तो जेनॉन एफ सिक्स से एफ सेवन हो जाएगा और यहां नेगेटिव आ जाएगा और एन ए प्लस इसको काउंटर करने लग जाएगा। समझ बात आ गई? यस। अगला देख लेते हैं, अगला क्या है, H F has highest boiling point among the hydrogen halide. The reason is, reason is strongest hydrogen bonding, इसीलिए इसका क्या होता है, बॉइलिंग पॉइंट ज्यादा आता है with respect to H C L, H B R and H I. Clear? अगला देखते हैं, iodine reacts with concentrated H N O three. I two जब रिएक्शन करता है एच एन ओ थ्री के साथ, ये आपको पढ़ाया जा चुका है, बल्कि आपको बताऊं जब कोई भी नॉन मेटल आप लेते हो, नॉन मेटल जैसे आप एस एट ले लो, पी फोर ले लो, कार्बन ले लो, सल्फर ले लो, ये नॉन मेटल्स लोगे या आयोडीन ले लो, तो इन सब के क्या होते हैं, कंसंट्रेटेड एच एन ओ थ्री के रिएक्शन के बाद हमें मिल रहे होते हैं क्या, इक एसिड। क्या इक एसिड। तो आयोडीन का इक एसिड क्या है, इक एसिड is H I O three, तो ये इक एसिड मिलता है। बोलना भाई क्या मिलता है, इक एसिड। इन्होंने की, क्या पूछा है, इसमें ऑक्सीडेशन स्टेट पूछा है, तो इक एसिड में भैया प्लस फाइव ऑक्सीडेशन स्टेट आएगा, चेक कर लीजिए क्या आएगा, प्लस फाइव ऑक्सीडेशन स्टेट आएगा, तो जवाब यहाँ पे मिल जाएगा। अगला देख लेते हैं, Chlorine on reaction with hot and concentrated sodium hydroxide gives, एक ही चीज कितनी बार पूछोगे भाई, थका दिया है इन्होंने, ठीक है। हॉट एंड कंसंट्रेटेड, तो इसका मतलब बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, अच्छी बात है, यही आएगा पेपर में, है ना। आइए अगला देखते हैं। The noble gas that does not occur in atmosphere is, एक बार पढ़ करके देख लीजिएगा, ये है आर एन, है ना। हीना नीना और करीना के जेरॉक्स रंगीन और इतना रंगीन हो गया कि वो नेचर में ही नहीं रह पा रहा है, ठीक है जी। आइए अगला देखते हैं। The oxoacid of sulphur that does not contain bond between sulphur atom is, sulphur atom पर जहां पर बॉन्ड नहीं होता है। अच्छा देखिए एच टू एस ओ थ्री का स्ट्रक्चर देख करके आपको क्या लग रहा है, H two S O three, H two S O three में क्या होगा, ये है कौन जानते हो? अरे कुछ नहीं है, H two S O four is sulphuric acid. यहां पर क्या करिए, ऑक्सीजन की जगह पर सल्फर लेकर के आइए, तो ये सल्फ्यूरिक एसिड है, तो सल्फर आने के बाद हो जाएगा थायोसल्फ्यूरिक एसिड। तो थायोसल्फ्यूरिक एसिड को लिखते हैं H two S two O three, क्योंकि एक ऑक्सीजन कम करना पड़ेगा, एक सल्फर बढ़ाना पड़ेगा। तो इसका स्ट्रक्चर भी उसी तरीके से बना दीजिए, सेम छाप दो जैसा कि हमने कहाँ पे सीखा हुआ है सल्फ्यूरिक एसिड में। सल्फ्यूरिक एसिड में भी इतना पार्ट होता है, बस ऑक्सीजन की जगह पर हमने सल्फर लगा दिया, तो यहाँ पर तो सल्फर सल्फर का बॉन्ड है, ठीक है जी। यहाँ की बात कर लीजिए, यहाँ की बात कर लीजिए और यहाँ पे भी बात कर लीजिए कि देखिए कहाँ पे है कहाँ पे नहीं है। बना ले जाओगे ये भी बताना पड़ेगा जी। यहाँ पर देखिए सल्फर ऑक्सीजन, ये रहा जवाब मिल गया, डज not पूछा था ना इन्होंने, जवाब मिल गया भैया, जवाब तो मिल गया, लेकिन बाकी का स्ट्रक्चर बना लेना। अरे ये है कौन, पायरोसल्फ्यूरिक एसिड, अभी पीछे बताया था। तो वहां पर क्या होगा, सल्फर ऑक्सीजन सल्फर का बॉन्ड होगा, तो पायरोसल्फ्यूरिक एसिड में इस तरीके का बॉन्ड मिलेगा, बाकी में नहीं मिलेगा। बाकी में आप चेक करोगे तो एस एस का बॉन्ड मिलेगा, यहां पर चेक कर लेना, यहां पर क्या होगा, एस एस का बॉन्ड मिलेगा, यहां पर भी एस एस बॉन्ड मिलेगा, यहां पर भी एस एस बॉन्ड मिलेगा। क्लियर मामला? ओके, तो ध्यान रखेंगे यहां पर एस एस बॉन्ड मिलेगा, बाकी स्ट्रक्चर बनाना आता है, इतना तो मान लूं सर, कोई भरोसा मत किया करिए हमारे ऊपर, हम भरोसे लायक योग्य नहीं है भाई, है ना। ये तो नहीं कह रहे तुम, बोल भाई, आप तो ये सब चीज़ें तो एकदम धड़ल्ले से आनी चाहिए आपको, समझ रहे हो ना बात को। तो ये रहा। अब बताइए मेरे को एस फोर बनाना तो मुझे क्या करना चाहिए, सोच लेना, है ना। कहीं ना कहीं से ऑक्सीजन उड़ा दोगे तो काम बन जाएगा जी, है ना। सोच लेना भैया क्या उड़ा दें, कहीं ये और ये उड़ाने से काम हो जाए, देख लेना, इतना तुम भी कुछ करो। आइए देखते हैं क्या बोला गया है। The number of the type of hybridization and the number of lone pairs of electrons of xenon in this. अच्छा, स्ट्रक्चर बनाना है भाई, सबसे आसान काम होता है कि कहीं पेपर में निश्चित रूप से ये पूछ ले तो आनंद ही आ जाएगा, ठीक है जी। ये कह रहे हैं चार तो फ्लोरीन है हमारे पास, चाहे इनके स्ट्रक्चर ना दिमाग में छप जाने चाहिए, क्योंकि होते बड़े आसान है भाई, कोई रॉकेट साइंस रहा ही नहीं है। अब चेक कर लीजिएगा जब आप, आप खुद ढूंढें। जेनॉन के किनारे क्या है भैया, स्टेरिक नंबर चेक करिए तो एक दो तीन चार पाँच छः, steric number six means S P three D two hybridization देखने को यहाँ पर मिलेगा। नंबर ऑफ क्या पूछा था, लोन पेयर पूछा है। नंबर ऑफ लोन पेयर की क्या बात करें तो यहाँ पर एक लोन पेयर आ जाएगा। क्लियर है। अगला देखते हैं X I O three F two, X I O three F two structure पहले बना लीजिए तब आनंद आएगा। X I O three F two की बात करें तो देखो फ्लोरीन का आपको पता है वो एक्सियल पोजीशन लेगा, तो ऑक्सीजन हमें क्या कहाँ रखना पड़ता है, डबल बॉन्ड ऑक्सीजन को यहाँ इक्वेटोरियल पर रखना पड़ता है। तो ये इस तरीके का है, टीबीपी टाइप का बनता है, ठीक है। तो क्या पूछा गया, number of bond pairs, number of bond pairs. तो मैं बॉन्ड पेयर्स की बात करूं तो अगर इन्होंने सिग्मा पूछा या पाई, अच्छा एक्चुअली ना देखो बॉन्ड पेयर्स लिख करके वो सिग्मा पूछना चाह रहे हैं, है ना, क्योंकि इन्होंने बाद में पाई दोबारा पूछा है तो ये सिग्मा होगा निश्चित रूप से, है ना, ये निश्चित रूप से ऐसा मुझे लग रहा है सिग्मा होगा। अगर, अगर नहीं पूछा होगा तो पता चल जाएगा। देखिएगा एक दो तीन चार पाँच, एक दो तीन चार पाँच, तो यहाँ पर तो आएगा पाँच। मैं ब्रैकेट में लिख देता हूँ भैया पाँच क्या सिग्मा, पाँच सिग्मा, पाई कितने तीन, पाई कितने तीन, लोन पेयर कितने जीरो, लोन पेयर जीरो। तो यहाँ पे क्या कहीं पे है फाइव, एक मिनट एक मिनट, तीन तो पाई बॉन्ड है, ऐसा तो ऑप्शन ही नहीं बना हुआ है, इसका मतलब कहीं ना कहीं मिसप्रिंट हुआ है, क्योंकि लोन पेयर तो यहाँ पर जीरो है, जेनॉन भैया आठ इलेक्ट्रॉन से ज़्यादा बना ही नहीं सकता जी। स्ट्रक्चर एग्जैक्टली सही है यार, है ना। ऑप्शन भैया ये बनना चाहिए था, क्या बनना चाहिए था फाइव, अगर मैं सिग्मा की बात करूं तो फाइव होना चाहिए था, फिर थ्री होना चाहिए था, फिर जीरो होना चाहिए था। मुझे लगता है ये मिसप्रिंटेड है बस, हाँ, क्योंकि यहाँ पे इस तरीके से होगा, ये यही होगा, तो इस तरीके से मैं ये मानता हूँ सही। क्लियर है, आगे देखते हैं नेक्स्ट क्या है, जेनॉन हेक्साफ्लोराइड मतलब क्या होता है, X E F six, X I F six on partial hydrolysis products compound X and Y. अच्छा, पार्शियल हाइड्रोलिसिस के टाइम पे हमने क्या सीखा था कि अगर आप वाटर लेंगे तो कैसा होगा, हर बार दो एच एफ निकलेगा, दो एच एफ निकलेगा और यहां से दो एच प्लस निकलेगा, ऑक्सीजन इंटर करता है, तो दो फ्लोरीन हटा दीजिए तो कितने बचे चार, दो हटा दीजिए क्योंकि दो एच एफ के रूप में निकल गए ना, हर बार क्या होता है दो एच एफ के रूप में फ्लोरीन निकलता है, ऑक्सीजन इंटर कर जाता है, तो ये बनेगा। अब इसको इज्जत से लिखोगे तो लिखा जाता है X I O F four, X I O F four. अब इसको एक बार और करिए, दो एच एफ यहाँ से गायब कर दीजिए पानी डालने के बाद, दो एच एफ के गायब करने से X I O two F two बन जाता है। क्लियर है। अब और ज़्यादा करवा दो कंप्लीट, अगर मान लो मेरे को कंप्लीट करवाना हो तो दोबारा क्या बनेगा, सबसे लास्ट में एक्स आई ओ थ्री बनेगा, लेकिन उन्होंने बोला पार्शियल हाइड्रोलिसिस से एक्स मिलता है और वाई मिलता है, तो निश्चित रूप से पार्शियल से तो ये दोनों मिलेंगे। क्लियर है, जवाब लिख ले जाएंगे मुझे लगता है। The K O two the nature of oxygen species and the oxidation state of oxygen atom are. Nature मतलब नाम पूछा है क्या, तो नेम होना चाहिए था शायद, नेम ऑफ ऑक्सीजन, हाँ नेम होगा। The nature तो अलग हो जाता, नेचर मतलब केमिकल बिहेवियर हो गया यार, है ना, यहाँ पर name, name of oxygen species, K O two में क्या है, K plus and O two negative, super oxide बोलते हैं इसको, क्या बोलते हैं इसको, सुपर ऑक्साइड, है ना। और ऑक्सीडेशन स्टेट, यार इतने समझदार हो तुम तो निकाल ले जाओगे, टू टाइम एक्स, ये देखो two time x is equal to minus one, तो एक्स इज इक्वल टू कितना, माइनस वन बाई टू। बोलो भाई होगा कि नहीं होगा, तो देख लीजिएगा कहाँ पे जवाब तय आ रहा है, super oxide and minus one by two इसका जवाब हो जाएगा। अगली चीज क्या है भैया, एक group, uh, fifteen element which is a metal forms, अच्छा जो कि एक मेटल है, forms a hydride with strongest reducing power. Metal तो भैया हमारे पास बिस्मथ ही होता है इनकी फैमिली में, है ना, बिस्मथ का हाइड्राइड होता है, that is B I H three. Actually ये मेटालिक फॉर्म में होने का फायदा ये रहता है कि भैया ये ऑलरेडी इसी तरीके से पाए जाते हैं, ये ऑलरेडी इसी तरीके से पाया जाता है मेटालिक फॉर्म में होने के लिए, तो वहाँ पर हाइड्राइड समझ लो अवेलेबल है, अगर अवेलेबल है तो स्ट्रॉन्गेस्ट रिड्यूसिंग एजेंट की तरह काम कर सकता है, जो कोई भी हाइड्रोजन डोनर है वो अच्छा रिड्यूसिंग एजेंट हो जाता है। आइए अगला देखते हैं, ये क्या लिखा है, ये पढ़ने में थोड़ा अजीब लगेगा, ये कुछ ऐसा है, देखिए यहाँ पर एक्स छोटा बन गया, एफ ई एक्स टू, अगला है एफ ई एक्स थ्री। अब हमें ना एक्स और एक्स पर ही चर्चा करनी है, पूछ रहा है एक्स और वाई क्या हो सकते थे, तो समझ लीजिएगा कि देखिए एग्जिस्ट देखिए क्या क्या करता है, एफ ई एफ टू करता है, F E C L two भी करता है, आयरन ब्रोमाइड इस तरीके से भी करता है, आयरन आई टू के साथ भी करता है। लेकिन, लेकिन अगर आप आयरन, कृपया ध्यान दें, आयरन को I three के साथ ले लिया तो एक दिक्कत है, पता है क्या, कि जो एफ आयरन का प्लस थ्री होता है ना, वो एक ऑक्सीडाइजिंग एजेंट की तरह काम करता है, ये दूसरे को ऑक्सीडाइज करता है और खुद को रिड्यूस करता है। तो उसके सामने अगर आपने ये देखिएगा, इसको मैंने इस तरीके से तो लिखा है, तो ये है क्या, ये खुद ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, और ये कौन है, ये एक रिड्यूसिंग एजेंट है। आई नेगेटिव एक बहुत ही शानदार रिड्यूसिंग एजेंट है और एक बहुत ही शानदार ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है। क्या ये कभी एक साथ रह पाएंगे? अरे भैया ये आपस में रिएक्शन कर जाएंगे, ये अपने आप को रिड्यूस करके आयरन प्लस टू बनाने की कोशिश करेगा और आई नेगेटिव को ये भाई साहब क्या करेंगे, आई टू में कन्वर्ट कर देंगे। तो सही से देखो तो ये क्या बनता है पता है, एफ ई आई टू बन जाएगा और आई टू बन जाएगा। तो इसीलिए बोला जाता है कि ये कभी स्टेबल हो ही नहीं सकता, क्योंकि इनके अंदर भैया ऑक्सीडाइजिंग एजेंट रिड्यूसिंग एजेंट पल रहा है, समझ रहे हो। दो खतरनाक लोग आपस में रिएक्शन कर जाएंगे और आयरन टू प्लस और आई टू बना देंगे, तो इसलिए ये एग्जिस्ट नहीं करता, but F E F three exist करता है, आयरन के साथ तीन क्लोरीन भी एग्जिस्ट करता है, आयरन के साथ ये तीन ब्रोमीन वाला भी एग्जिस्ट करता है। रीजन क्या है, रीजन ये है कि आई नेगेटिव जो होता है वही एक शानदार रिड्यूसिंग एजेंट है, उतना रिड्यूसिंग एजेंट नहीं होता bromine negative, chlorine negative, F negative तो रिड्यूसिंग एजेंट हो ही नहीं सकता। समझ गए बात को? यस सर, लॉजिकल था। The reaction of white phosphorus on boiling with alkali in inert atmosphere resulted in the formation of a product A. चलिए चलिए देख लेते हैं क्या कह रहे हैं। ये कह रहे हैं कि P4 के रिएक्शन हम NaOH के साथ कराएंगे। हमें पता है कि डिसप्रोपोर्शनेशन की रिएक्शन होती है और वहां पर मिलता है P S three with N A H P O two. क्या मिलता है? N A H two P O two, N A H two P O two, N A H two P O two. अच्छा, the reaction, the reaction of one mole A, the reaction of one mole A, अच्छा ये निश्चित रूप से इसी की होगा क्योंकि रिएक्शन में यही जा सकता है, है ना। तो इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है कि हम यहाँ पर H two P O two negative ले रहे हैं, है ना, इसकी रिएक्शन कराने जा रहे हैं। तो H two P O two negative कि हमने excess of A G N O three के साथ रिएक्शन कराई है। हमारे पास A G N O three excess में, इसका मतलब क्या, वहां पर ए जी प्लस है। याद करो ये रिएक्शन आपके साथ डिस्कस हुई है आपके क्लास में निश्चित रूप से, है ना। तो A G plus, A G N O three में ए जी प्लस है। अब सोच के देखो हम क्या करते थे, बोलो बोलो, अगर ये रिएक्शन करवाते थे तो यहां पर अगर हम हाइपोफॉस्फोरस एसिड लेते थे, हम उसको डायरेक्टली इक एसिड में एच थ्री पी ओ फोर में कन्वर्ट करते थे, जहां पर फॉस्फोरस पर प्लस फाइव ऑक्सीडेशन स्टेट है और यहां पर फॉस्फोरस की अगर मैं बात करूं तो प्लस वन के अंदर है। तो इनका ऑक्सीडेशन स्टेट का चेंज देखना, प्लस वन से ये प्लस फाइव में जा रहे हैं, तो इसका मतलब प्लस फोर ऑक्सीडेशन स्टेट को ये गेन कर रहे हैं, तो इनका क्या होगा, प्लस फोर का रिड्यूस होगा। लेकिन इनके पास तो कितना है, इनके पास तो प्लस वन है, इसका मतलब यहां पर हमें इसका फोर मोल लेना पड़ेगा। तो इसके एक मोल से इसका फोर मोल रिड्यूस हो जाता है और हमें फोर टाइम ए जी मिल जाता है। तो लॉजिकल है, है ना, कहीं से भी रट्टे जैसी कोई चीज नहीं आई है ना, रट्टे जैसी कोई बू नहीं आई यहाँ पर। आइए देखते हैं। अच्छा, thank you, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए खुश रहिए, प्रसन्न रहिए, आबाद रहिए, जिंदाबाद रहिए। Bye bye, take care, love you all.